हेलो बच्चों, मेरा नाम है राजवंत सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Percentile Booster Batch में। आज हम लोग एक बड़ा भयंकर सा चैप्टर लेने वाले हैं, that is rotational motion. Lecture one shot का है। तो आप सभी लोगों को पता है कि अगर हम लोग jee mains के हाईएस्ट वेटिंग चैप्टर्स में से देखें तो current electricity, rotational motion, thermodynamics ये हर जगह है, है ना। आप सभी लोगों को ये बात पता भी होगी। तो rotational motion जो हमारे पास है, इस, इस पीपीटी को बनाने में मेरे को काफी टाइम लग गया, क्योंकि हर साल के क्वेश्चंस पहले टाइप कराए, उनकी कैटेगरी सेट करी, देखा कि कहां पर हमारे पास कितने रिपीटेटिव फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। तो अब आज आपका सबसे ज्यादा होमवर्क रहेगा। आज की वीडियो थोड़ी सी डेढ़ घंटे से ज्यादा भी होगी, ठीक है, थोड़ी सी ज्यादा भी हो सकती है और काफी ज्यादा भी हो सकती है, उसका मैं कोई गारंटी नहीं ले रहा, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि अगर हम लोग इस लेक्चर में जाएं तो moment of inertia, torque, angular momentum conservation and rolling motion हमारे पास काफी बड़े-बड़े, और देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि कोई भी टॉपिक से कम क्वेश्चन पूछे जाते हो, ठीक है। हमारे पास अगर आप सभी लोगों ने rotational motion पढ़ा है और उसके पीवाईक्यूज करे हैं तो आप सभी लोगों को पता होगा कि अच्छा खासा वेटेज, देखो यार अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं और बहुत अच्छा खासा वेटेज इसका है। काफी सारे क्वेश्चन हर साल आते हैं, ठीक है। सेकंड कैटेगरी में अगर मैं डालूंगा तो वो आपका एंगुलर मोमेंटम एंड कंजर्वेशन के क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है। फर्स्ट आप सारे बच्चे ये ट्राई करें कि आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया को फर्स्ट प्रायोरिटी देके ये पढ़ लीजिए। इसका अगर आपको आगे का चैप्टर नहीं भी समझ आता है तो एटलीस्ट इसको आप इंडिपेंडेंटली तैयार कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, ठीक है। सेकंड, आप अगर चाहें तो एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेशंस कि कैसे एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करते हैं और उसको कंजर्व कैसे करते हैं, आप इसको पढ़ लीजिए तो आपके, मैं कह रहा हूं 50% ऑफ द क्वेश्चंस आपके हो जाएंगे। थर्ड कैटेगरी जो है हमारे पास that is torque. Torque और रोलिंग मोशन कंबाइन आप देखें तो दोनों के अप्रोक्सीमेटली सेम ही नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं। तो third number and fourth number इस ऑर्डर में आप चैप्टर को एक बार पढ़ने के बाद, पूरा चैप्टर पढ़ने के बाद एक बार अगर आप देखें तो सबसे पहला आपका स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट ये होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां है। फिर इसके बाद सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं अगर आप देखें पूरे चैप्टर में तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन के आए हैं। फिर टॉर्क और रोलिंग मोशन पे ऑलमोस्ट सेम ही इक्वेशंस या सेम ही नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। थर्ड मैंने इसको इसलिए कैटेगरी दी है क्योंकि टॉर्क निकालना आपके लिए आसान है, रोलिंग मोशन में बहुत सारी चीजें भी आ जाती हैं, फ्रिक्शन आ जाता है, इक्वेशंस लिखनी आती हैं, सॉल्व करना होता है, तो कंपेरेटिवली आप टॉर्क को देखें, लास्ट केस में आप अपना रोलिंग मोशन को देख सकते हैं, ठीक है। तो आज का चैप्टर जो है इसमें अप्रोक्सीमेटली मैं खुद जो स्लाइड्स, नंबर ऑफ स्लाइड्स लेके आया हूं, ठीक है, that is 72, ठीक है। आप देख सकते हैं कि अब हमारे पास हर बार क्लास में हम लोग 30 के आसपास, 25 टू 30 के आसपास क्वेश्चन करते हैं। अब बहुत मिनिमाइज करने के बाद भी मैं 72 से कम नहीं कर पा रहा था, मेरे को ऐसा लग रहा था ये तो जाना ही चाहिए। तो मैंने यहां पर क्या करा है कि जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं मैं बच्चा मिस ना करे तो यहां पर मैंने सारी कैटेगरीज को लिया है। अब आपका ये चीज है, ध्यान से देखना बेटा, जो जैसे मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है, ऑल्दो मैं हर क्वेश्चन पे होमवर्क लिख दूंगा, जो मैं क्वेश्चन करूंगा वो येलो से मार्क्ड हैं और आपके जो क्वेश्चन होमवर्क वाले हैं वो आपको लिए हो जाएंगे, ऑरेंज वाले आपके लिए होमवर्क हैं, ठीक है। तो मैं यहां पर आपके लिए लिख देता हूं, ठीक है, ऑरेंज हेडिंग, ठीक है, जो भी आपकी होंगी वो आपकी होमवर्क स्लाइड्स है, ठीक है, होमवर्क स्लाइड्स है। और ये वो क्वेश्चंस की आपकी होमवर्क स्लाइड्स हैं जो बहुत रिपीटेटिव फॉर्म में है। कंसेप्ट मैं एक क्वेश्चन से डिस्कस करूंगा, आप देखेंगे माइनर मॉडिफिकेशन या सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस कई बार रिपीट हुए हैं। तो पूरे चैप्टर को तैयार करने के बाद एटलीस्ट आपके हाथ से ये एनालिसिस नहीं जानी चाहिए। जो मैं आपको एनालिसिस के बारे में बता रहा हूं, ये एनालिसिस एक बच्चे को करनी चाहिए। अब लेकिन कई बच्चे समझ नहीं पाते कि सर हमें पीवाईक्यू से एनालाइज क्या करना है, आंसर आ गया तो चलेंगे आगे बढ़ेंगे, नहीं आया तो उसका सोल्यूशन देखेंगे। यही होती है सर हमारी एनालिसिस। एनालिसिस होती है कि कौन से क्वेश्चन ज्यादा रिपीट हो रहे हैं। अगर जेई की बात करी जाए, मेंस की बात करी जाए, तो किस कंसेप्ट के अराउंड वो ज्यादा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो वो आपका वीक पॉइंट नहीं होना चाहिए। अदरवाइज उसी के अराउंड अगर आपका क्वेश्चन आएगा तो आपसे गलती होने के चांसेस होंगे, तो उसकी प्रैक्टिस आपकी ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो जो ऑरेंज हेडिंग वाली होंगी वो आपके होमवर्क स्लाइड होंगे। आंसर्स मैं इसलिए मार्क नहीं कर रहा हूं क्योंकि अगर मेरे से जल्दबाजी में आंसर्स मैंने गलत ए बी सी कहीं लिख दिया तो आपका अगर आंसर सही भी आ रहा है तो आप कंफ्यूज ना हो। आंसर्स आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन आप क्वेश्चन गूगल के थ्रू, ठीक है, आप गूगल करके अपना आंसर जरूर चेक करिएगा। और ये आप अपना डीपीपी मानिएगा रोटेशन का। अगर आपने ये पूरा आज का लेक्चर कंप्लीट करा, बिलीव मी, आपको रोटेशन का जो आपके, मैं ये नहीं कह रहा आप रोटेशन में परफेक्ट हो जाएंगे, उसके लिए टाइम लगता है, लेकिन मैं आपको ये जरूर बिलीव दिलाऊंगा कि इसमें से आपको कई सारी चीजें रिपीटेटिव फॉर्म में मिलेंगी। जब मैं आपको सामने दिखाऊंगा तो आपको लगेगा कि हाँ यार ये चीजें हमें अपने पहली बारी में ही अगर पता होती तो हम ज्यादा इंपैक्ट क्रिएट कर सकते थे, ठीक है। तो चलिए बेटा करते हैं अपने लेक्चर की शुरुआत। सबसे पहला है हमारे पास ये इस प्रकार का क्वेश्चन आपके दो या तीन बार आ चुके हैं, ठीक है। तो मैं इंटू थ्री लिख रहा हूं, मैं इसका दूसरा वाला नहीं लेके आया, तो आप समझ सकते हैं बेसिक फॉर्म है। हमारे पास दो हैं match, list one and list two. यहां पर इन्होंने बता रखा है मोमेंट ऑफ इनर्शिया और यहां पे रिजल्ट है, तो हमें आंसर्स मैच, मैच करने हैं। मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है, moment of inertia of solid sphere of radius R about any tangent. अगर आप सॉलिड स्फीयर की बात करें पहले वाले के लिए, सॉलिड स्फीयर का जो अपने के अबाउट होता है that is two by five M R square, ये होता है। अब आप यहां पर क्या करेंगे, पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। अब आपको टेंजेंट के अराउंड चाहिए तो आप कितना डिस्टेंस शिफ्ट करेंगे, आर। तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या होती थी, न्यू एक्सिस के अगर अबाउट निकालना है तो I C O M plus mass of the body into H square आपको करना है। तो ये आपका आ जाएगा two by five M R square plus M into R square. अगर आप देखेंगे तो ये आपका आ जाएगा seven by five M R square. तो पहले वाले का आपका आंसर आएगा seven by five M R square. तो इसका आपका ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, ये वाला इसके साथ मैच कर जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारे पास moment of inertia of a hollow sphere of radius about about any tangent. अगर आप हॉलो स्फीयर की बात करें, इस वाले के लिए बात करें, तो हॉलो स्फीयर का जो अपने खुद के अबाउट होता है that is two by three M R square. अगर आप इसमें पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएं, इस एक्सिस के अबाउट मेरे को निकालना है, तो आर डिस्टेंस आप शिफ्ट करेंगे तो जो इसका आई आंसर जो हमें रिपोर्ट करना है that is centre of mass के about two by three M R square plus mass of the body और शिफ्टेड डिस्टेंस का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा five by three M R square, कुछ इस प्रकार से। तो हमारे पास इसका जो ऑप्शन बनेगा that will be first option, ठीक है। Moment of inertia of a circular ring of the radius R about it diameter. तो यहां पर आप क्या लगाते हैं, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। अगर मान लीजिए आपकी एक रिंग है तो आपको इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है एम आर स्क्वायर, और परपेंडिकुलर एक्सिस क्या कहती थी, I X plus I Y equal to I Z. अगर आप इसके डायमीटर के अबाउट बात करें तो ये वाला डायमीटर और ये वाला डायमीटर सिमेट्रिकल है, दोनों 90 डिग्री पर हैं, तो आप यहां पर टू आई डायमीटर कह सकते हैं, that is equal to M R square, और डायमीटर के अबाउट जो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा that is M R square by two, इस प्रकार से आपको मिलेगा। तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, ये आपका फोर्थ ऑप्शन मैच करेगा। Moment of inertia of a circular disc और radius are about a diameter. इसी प्रकार से अगर आप डिस्क का करेंगे, ठीक है, तो ट्वाइस ऑफ आई डायामीटर जो डिस्क का होता है that is half M R square, पहले से ही हाफ होता है, तो I diameter that is equal to one by four of M R square, इस प्रकार से आपको मिलेगा, ठीक है। तो दैट इज थर्ड ऑप्शन। तो सबसे पहला है पैरेलल एक्सिस, इसमें आपको कंसेप्ट क्या याद रखना था, याद रखना है कंसेप्ट है हमारे पास parallel and perpendicular axis theorem, ठीक है। तो पहली चीज आपको ये रिवाइज कर लेनी है, ठीक है। तो अब हम, अगर हम लोग मैच करें तो ए का second B, uh, two one four three, two one four three हमारे पास first option that will be your answer. इसी के ऊपर एक और क्वेश्चन है, पहले उसको भी निपटा ही लेते हैं, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन, क्योंकि ये कंसेप्ट भी parallel axis and perpendicular axis पर था, तो हम लोग इसको साथ में इसी के साथ निपटा लेते हैं। The moment of inertia of a solid sphere about an axis passing through its diameter and at distance x. एक सॉलिड स्फीयर है बेटा, ठीक है, आपका किसी भी x distance के अबाउट इसका अगर मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए तो हमें I x का ग्राफ बनाना है, ठीक है। इसमें दो कंसेप्ट बनेंगे, दोनों कंसेप्ट मैं आपको बताऊंगा, जरा ये चीज समझना। अगर आप देखें तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम है, आई एक्स आपका क्या होगा, I x आपका होगा I centre of mass plus m into shifted distance का स्क्वायर, कुछ इस प्रकार से होगा। देखो जो भी सेंटर ऑफ मास है वो फिक्स होगा, अगर सॉलिड स्फीयर है तो two by five of M R square plus M into X का होल स्क्वायर, ये आपका आई एक्स बेसिकली होगा। क्लियर? तो अब ध्यान से देखें तो हमारे पास लीनियर ग्राफ होगा नहीं, ये कह रहे हैं पैराबोलिक है, ये भी हमारे पास दोनों आपके यहां पे गड़बड़ है। ये वाला आपका लीनियर ग्राफ होगा नहीं। एक ऑप्शन जो जेई ने दिया था that is this, ठीक है, कि इन्होंने ये वाला ग्राफ बना दिया था यहां से, सेंटर से, मतलब ओरिजिन से। एक आपका ग्राफ ऐसा है और एक आपका ग्राफ ऐसा है, ठीक है। तो जब आपकी x इक्वल टू जीरो है तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा बेटा, राइट। तो हमारे पास D option that will be your answer. JEE ने अभी तक इसी को और मॉडिफाई दिया है, ध्यान से देखो, अगर आप इस ग्राफ की बात करें तो this is your minima point, this is your minima point, है ना। तो इसी के ऊपर एक और क्वेश्चन आ सकता है, मैं एनालाइज इसको मैं कर रहा हूं, आपके दिमाग में होना चाहिए कि अगर आपको moment of inertia as a function of x दे दिया है, ठीक है, फंक्शन ऑफ एक्स, तो अगर आपको फाइंड करना है, find location of COM, find location of centre of mass, अगर आपसे ये पूछ लिया जाए तो याद रखना कंसेप्ट आपका क्या रहेगा, कंसेप्ट आपका ये रहेगा कि moment of inertia is minimum, minimum about centre of mass, minimum about centre of mass. एक बॉडी का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो मिनिमम होता है about centre of mass. Concept अब आपका ये हो गया। और जैसे ही आपका मिनिमम वर्ड यहां पर जुड़ गया बेटा, तो आप कह सकते हैं पहला स्टेप होगा कि आप उस मोमेंट ऑफ इनर्शिया को डिफरेंशिएट करिए, D I by D x आप निकालिए या डी वाई जो भी होगा। सेकेंड स्टेप में आप मैक्सिमा मिनिमा में जो करते थे उसको आप इक्वल टू जीरो डालिए। मान लीजिए जीरो डालने के बाद आपके मल्टीपल रूट्स आ जाते हैं, वैसे तो अगर नहीं आए तो सिंपल ही है, मान लीजिए मल्टीपल रूट्स आ गए तो आप ये क्रिटिकल पॉइंट्स, मैथ्स में आप इसको क्या कहते थे, क्रिटिकल पॉइंट्स, है ना, मैथ्स में क्या कहते थे, क्रिटिकल पॉइंट्स। थर्ड स्टेप आपका रहेगा कि आप डबल डिफरेंशिएशन करें और इन पॉइंट्स को पुट करें। अगर x1 पर ग्रेटर देन जीरो आया तो मिनिमा होगा, ठीक है, और, अ, लेस देन जीरो आया तो मैक्सिमा होगा, इक्वल टू जीरो आया तो पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होगा, ठीक है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन हमारे पास होगा। आपका सेंटर ऑफ मास इनमें से कौन सा होगा जहां पर मिनिमम है, तो x1 will be your location of COM, location of centre of mass. तो क्योंकि इस पे दो तीन बार क्वेश्चन आ चुके हैं, अभी तक ये वाला क्वेश्चन नहीं आया है, तो ये आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी में जाता है। ठीक है, चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है from a solid sphere of mass m। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, 2015 में आया है और अगर आप देखेंगे तो कई बार ऐसे पुराने क्वेश्चन जो अच्छे क्वेश्चन हैं वो रिपीट हुए हैं, तो इस प्रकार का क्वेश्चन आपको मिल सकता है। तो इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से समझना। ठीक है, इन्होंने क्या बोला है कि आपका एक सॉलिड स्फीयर है of mass m and r, radius r, इसका जो मास है m और रेडियस है बेटा आपके पास r। ठीक है, a cube of maximum possible volume is cut. आपने इसके अंदर से एक मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम का क्यूब निकाल लिया है। ठीक है, क्यूब का साइड हम लोग ले लेते हैं एल। तो हम लोगों ने मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम, जो मैं मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम का क्यूब निकाल सकता हूं वो मैंने निकाल लिया है। ठीक है, हमारे पास about an axis passing through its center, moment of inertia of the cube about an axis passing through its center. अब हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है इसके सेंटर से पास होते हुए perpendicular, perpendicular to its one of its faces, हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बेसिकली बताना है। ठीक है, अब ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, रीजन भी अगर मेरे को एक क्यूब है, क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, एल क्यूब। अगर मेरे को मैक्सिमम वॉल्यूम चाहिए तो मैक्सिमम एल चाहिए। अगर मेरे को इसका कंसेप्ट जरा देखना, अगर मेरे को इसका मैक्सिमम वॉल्यूम चाहिए तो मैं एल क्यूब करूंगा तो एल भी मेरा मैक्सिमम जो बन सकता है वही निकालना पड़ेगा। अब इस स्फेयर में से आप मैक्सिमम लेंथ का आप क्या चीज कर सकते हैं, जो इसका मैक्सिमम लेंथ होता है that is diagonal L root three, अगर वो इसके डायामीटर टू are से मैच कर जाए तो मैक्सिमम एल आप निकाल सकते थे। तो आपका कंडीशन क्या हुआ, ध्यान से देखना, एक स्फेयर के अंदर मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है टू are, और एक क्यूब के अंदर मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है डायगोनल एल रूट थ्री। तो आप इतने लेंथ का, आप इतने लेंथ का क्यूब जब निकालेंगे तो ये मैक्सिमम वॉल्यूम आपको देगा, तब ये मैक्सिमम वॉल्यूम आपको देगा। अब बात आती है कि मेरे पास इस क्यूब में, इसमें बहुत सारे कंसेप्ट आपके कंबाइंड हैं, ध्यान से देखना। अगर मेरे पास एक क्यूब है जिसका एल हम लोगों ने निकाल लिया है, L is two R by root three, और इसका मास कितना होगा, कुछ बच्चे कह देंगे सर एम होगा, नहीं भैया एम प्राइम होगा, क्योंकि मास पूरे स्फेयर का एम था, इसमें से जब आप कुछ चीज निकालोगे तो साइड का कुछ मास छूट जाएगा, उसका मास एम थोड़ा होगा। तो अब ये कैसे निकालें, अब ये कैसे निकालें? तो ये आपको यहां पर यूनिटरी मेथड लगाना पड़ेगा क्योंकि यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो आप कह सकते थे कि जो स्फेयर है four by three pi r cube में आपका मास था m, पर यूनिट वॉल्यूम में आपका कितना हो जाएगा बेटा, m divided by four by three pi r cube ये हो जाएगा। अगर मैं क्यूब का वॉल्यूम की बात करूं, एल क्यूब वॉल्यूम में कितना मास आएगा, m prime, that will be equal to m upon four by three pi r cube into L cube आपको करना पड़ेगा। तो आपका एम प्राइम कितना आ रहा है बेटा, that will be three M upon four pi r cube, और एल क्यूब को अगर आप देखें तो ये क्या आएगा, eight r cube divided by हमारे पास थ्री रूट थ्री ये आएगा। अगर आप यहां से आर क्यूब और आर क्यूब कट कर दें, ये टू हमारे पास कट कर दें, ये थ्री हमारे पास कट कर दें, तो मास कितना आ रहा है, m two m divided by एक पाई बचा है, एक रूट थ्री, तो पाई रूट थ्री हमारे पास ये बचेगा। Two M R cube r cube cut गया, यहां से पाई बच गया और यहां से रूट थ्री बच गया। This is your M prime. अब मेरे पास मास आ गया है और मेरे पास लेंथ आ गया है। अब बात आती है सर हमें क्यूब का तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद ही नहीं कराया है। बेटा याद रखना कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास परपेंडिकुलर मास डिस्ट्रीब्यूशन पर डिपेंड करता है और मास पर डिपेंड करता है। मास किस प्रकार से फैला है और मास पर डिपेंड करता है। अगर आप इस क्यूब की बात करें तो इससे जो परपेंडिकुलर अगर आप देखें तो शीट है, ये इस लेंथ से मैटर ही नहीं करेगा, ये वाली लेंथ डज not matter, ठीक है। अगर आपको ये वाला डाउट आ रहा है तो what you can do is आप मंजिल लेजेंड सीरीज में जाइए, वहां पे रोटेशन में इसका प्योर पूरा कंसेप्ट को समझाया है, ठीक है। तो पैरेलल लेंथ से कोई लेना देना नहीं है। तो moment of inertia of the cube जो आएगा तो ये आपके इसी डिस्क का ही, ये आपका रेक्टेंगुलर या स्क्वायर लेमिना का ही होगा, one by six M of M prime of L square होगा। तो one by six and M prime is two M divided by हमारे पास पाई रूट थ्री, और एल स्क्वायर की बात करेंगे four R square divided by root three का स्क्वायर that is three. तो ये आपका कितना हो जाएगा बेटा, ये आपका थ्री हो जाएगा, तो आएगा M four M R square divided by nine root three pi, that is your moment of inertia. Four M R square divide by nine root three, four M R square divide by nine root three pi, यही आ रहा है, हाँ nine root three pi, C option आपका आंसर होगा, ठीक है। तो प्लीज इस क्वेश्चन को आप एक बार और सॉल्व करिएगा, खुद से सॉल्व करिएगा। अगला क्वेश्चन है the moment of inertia of the uniform cylinder. इसका कंसेप्ट आपको भाई, ये जो फॉर्मूला है इसका कंसेप्ट आपको मंजिल लेजेंड में मैंने पढ़ाया है, ठीक है। तो प्लीज आप एक बार उसको वहां से भी देख सकते हैं अगर आपको दिक्कत आए, क्योंकि मैं अब डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करने वाला हूं क्योंकि उसके बाद की एनालिसिस और है, ठीक है। द मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ध्यान से देखना, of a uniform cylinder of length L and radius R. एक आपका यूनिफॉर्म सिलेंडर है, ठीक है, जिसका length is L and radius is R. कितना? Length is L and radius is R. जरा ध्यान से देखना, ये वाला radius is given as R, ठीक है। तो, uh, the moment of about an axis perpendicular bisector is I. इसके अबाउट जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है इसके about moment of inertia is I. What is the ratio of L by R such that moment of inertia is minimum? Mark this question as very important, ठीक है। क्यों? ये अगर आप देखें 2017, ये 2017 का हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है, ये 2017 का हमारे पास क्वेश्चन है। एंड 2020 में अब जिस बच्चे ने अपने मोमेंट ऑफ इनर्शियाज को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको ये कहीं ना कहीं रेप्लिकेट दिखेगा। अब आपको रटना नहीं है, आपको इसको फिर से ट्राई करना है। Orange slide, that will be your homework, ठीक है, that will be your homework. तो चलिए बेटा इसको करते हैं। अब बात है कि सर इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, तो जरा देखना मोमेंट ऑफ इनर्शिया। देखो जो अगला वाला क्वेश्चन है उनको पता था कि बच्चा नहीं पढ़ के आएगा, तब भी तुम्हारी मदद करी है इन्होंने, फिर भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको दे दिया है, फिर भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया इन्होंने कहीं ना कहीं m इंटू ये दे दिया, इतनी मदद भी कर दी है, फिर मिनिमम पूछा है। लेकिन जो 2017 का क्वेश्चन था हमारे पास, इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं दे रखा है। तो पहली बात आपको ये कैलकुलेट आउट करना है। अगर आपको कैलकुलेशन में दिक्कत है तो आप मंजिल लेजेंड सीरीज में से जाके इसको देख लीजिएगा। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आता है m into R square by four plus L square by twelve. ये इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बेसिकली होता है। सर आपको कैसे पता लगा? देखो याद करने का मैं तरीका आपको बता सकता हूं, ऑल्दो ये इंटीग्रेशन से आता है, ठीक है। आप यहां पर एक डिस्क लेते हैं, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने अबाउट निकाल के ये एक्स डिस्टेंस पर माइनस एल से प्लस एल आप इंटीग्रेट करते हैं। लेकिन देखिए हमारे पास अगर आर की वैल्यू जीरो होगी, ध्यान से समझना, अगर आर की वैल्यू मेरे पास जीरो हो जाए तो ये कोई केस क्या बन जाएगा, एक पतली सी रॉड बन जाएगी। इसके अबाउट चाहिए तो इसके अबाउट कितना होता है, one by twelve M L square. आप आर की वैल्यू जीरो डालेंगे, one by twelve M L square दिख रहा है। अगर आपका एल की वैल्यू जीरो हो जाए, अगर आपके एल की वैल्यू जीरो हो जाए, मींस ये लेंथ जीरो हो जाए, तो आपका कुछ ऐसा केस बन जाएगा, एक डिस्क मिल जाएगी ऐसे घूमते हुए, है ना, एल की वैल्यू जीरो हो जाए, थिकनेस निग्लिजिबल, रेडियस आपका आर, तो एक डिस्क का अपने अबाउट कितना होता है, एम आर स्क्वायर, डायमीटर के about M R square by four. अगर आप एल की वैल्यू जीरो डालेंगे M R square by four, दोनों केसेस मिल जाएंगे, दोनों के कॉम्बिनेशन आपसे पूछा गया है, तो ये आ गया। अब बात है कि इन्होंने बोला है कि एल बाय are में ऐसा क्या रखूं, लेंथ बाय रेडियस का ऐसा रेशियो क्या हो कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिनिमम हो। तो ऑब्वियस ही बात है मैक्सिमा मिनिमा का कंसेप्ट आएगा, ठीक है। तो अब इस क्वेश्चन को यहां से करने के लिए आपको पहले तो वो पता होना चाहिए था कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है that is M into R square by four plus हमारे पास प्लस हमारे पास एल स्क्वायर बाय ट्वेल्व, कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, हमारे पास। और देखो हमारे पास वॉल्यूम जो होगा that will be pi R square L. तो मैं क्या करता हूं कि इसको एक वेरिएबल, क्योंकि रेडियस और लेंथ दोनों वेरिएबल हैं, एक उसमें ले आते हैं। आर स्क्वायर की बात करोगे v divide by pi L आ जाएगा, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका कितना आएगा बेटा, m into are square की जगह v divide by four pi L plus L square by twelve ऐसे आ जाएगा। अब ये एक वेरिएबल में आया, तो अगर मैं d I by D L, ठीक है, निकालूं तो ये m इंटू ये आ जाएगा v upon four pi और वन अपॉन एल का differentiation minus one by L square ये आ जाएगा, प्लस ये आ जाएगा एल बाय सिक्स, है ना, क्योंकि पावर टू आएगी कट जाएगा एल बाय सिक्स। जब आप इसको मिनिमम करने की बात करेंगे तो इक्वल टू जीरो, तो आपका कंडीशन क्या आएगा बेटा, आपका कंडीशन आएगा v upon four pi L square, v upon four pi L square is equal to L by six, है ना। और वॉल्यूम को फिर से अगर मैं, क्योंकि रेडियस के टर्म में ले आऊं, तो हमारे पास volume is pi R square L divide by four pi L square, ठीक है, equal to L by six, ये आ गया। अगर आप देखिए एल एल गया, पाई पाई गया, ये आपका टू, ये आपका three, R square by L square का जो वैल्यू आ रहा है that is two by three, और आर बाय एल की जो वैल्यू आएगी that is under root में टू बाय थ्री। ये आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा। क्लियर? हम लोगों ने सर डबल डिफरेंशिएशन करके चेक क्यों नहीं करा? जब तक आपका एक ही रूट आता है तो जो क्वेश्चन पूछ रहा है वही आंसर होता है फिजिक्स में। मैथ्स में आपको चेक करना चाहिए, लेकिन फिजिक्स में वही, अगर डबल रूट आ रहे होते तो हमारे पास अलग चीज होती, ठीक है। तो जरा यहां पर ध्यान से देखना, हमारे पास अंडर रूट में, ठीक है, अंडर हमें एल बाई are का रेशियो चाहिए था क्या? हाँ, हमें एल बाई are की बात करें, ठीक है, एल बाई are की बात करें तो यह आ जाएगा root of three by two.
ठीक है। आप अगर डबल डिफरेंशिएशन से चेक करना भी चाहते हैं आप चेक कर लीजिए, वही आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। Root three by two A option. अब जिस बच्चे ने 2017 में की प्रैक्टिस अच्छे से करी होगी, 2020 में उसको सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है and that is your now your homework. आप ये नहीं कि हाँ सर मेरे को आंसर पता है, आप फिर से बेसिक से सोचिए, फॉर्मूला क्या था आप डिराइव कर लीजिए भले ही, और इसको बेसिक से एंड तक आंसर तक पहुंचाइए, ठीक है, तभी आपके दिमाग में रहेगा। अदरवाइज अगर इनको फ्यूचर में जाके क्वेश्चन में मॉडिफिकेशन होगी, आप कंसेप्ट भूल जाएंगे, आंसर याद होगा। इसलिए कहते हैं जब आप प-, आ, प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप क्वेश्चन को बेसिक से सॉल्व करिए, ठीक है। चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है, seven identical circular planar disc each of mass m and radius r are welded symmetrically as shown. The moment of inertia of the arrangement about the axis normal to the, ये हमारे पास सात डिस्क हैं, ठीक है। The moment of inertia of the arrangement about the axis normal to the plane and passing through the point P. आपके इस पॉइंट पर एक ऐसी एक्सिस है, इस पूरे सिस्टम का इस एक्सिस पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें बताना है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको कई बार मिलेंगे, तीन चार बार आपको तो मिल ही जाएंगे, ठीक है। एक आपका ये वाला क्वेश्चन 2020 का मैं होमवर्क दे रहा हूं, इसको आपको ट्राई करना है, सिमिलर कंसेप्ट। और 2022 का आपका ये वाला क्वेश्चन है, इससे पहले भी आया हुआ है एक इस प्रकार का, जो ये वाला हमारे पास थ्री बॉल्स का, जो यहां पर, अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है इसी का एक पार्ट पहले भी आया है, जिसमें दो एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकला है, आई ओ एन आई ए। तो सेंट्रोइड के अबाउट आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ चुका है, एक इस एक्सिस के अबाउट भी इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का आ चुका है। तो मैंने एटलीस्ट आपके लिए दो क्वेश्चंस रख दिए हैं सो that आप इस कंसेप्ट को एक बार अच्छे से रिवाइज कर लें। जो थोड़ा टेढ़ा सा क्वेश्चन है वो मैं कर रहा हूं, जो थोड़े से सिंपलिस्टिक फॉर्म वाले हैं वो आप करिए, ठीक है। आइए कंसेप्ट क्या है भाई, देखो हमारे पास एक डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको याद है, है ना, that is half M R square, है ना। अब बात है ये एक एडिटिव सिस्टम, जैसे सेंटर ऑफ मास में एडिटिव नेगेटिव होता है, यहां पर भी होता है, बस मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक टेंसर क्वांटिटी है, याद रखना, ठीक है। इसको आप एग्जैक्टली स्केलर नहीं बोलते, this is the tensor of rank basically two, ठीक है। मतलब इसमें भी मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट्स के, जब आप हायर स्टडीज में जाएंगे तो मैट्रिसेस बनते हैं, स्ट्रेस के भी मैट्रिसेस बनते हैं, इसीलिए उसको भी हम स्केलर नहीं कहते। Stress is not a scalar quantity, that is a tensor quantity of rank two, ठीक है। तो अभी ये बस आपको याद रखना है, ये नॉर्मल स्केलर नहीं है, टेंसर है। और इसका जब भी आप एडिशन करें, देखो यहाँ पे बॉडीज जुड़ रही हैं, तो जब भी आप एडिशन करें या सब्ट्रैक्शन करें, ठीक है, दोनों में ही आप find moment of inertia, find M O I of all bodies, of all bodies about a common axis. पहले कॉमन एक्सिस पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया ले जाइए, about common axis, then add और subtract, then add slash subtract. आप डायरेक्टली नहीं कर सकते। अब कुछ बच्चे सोचे कि एक डिस्क का मेरे को पता है हाफ एम आर स्क्वायर होता है, सात डिस्क है, सात गुना हो जाएगा, गलत, ठीक है। आप सभी का या तो आप क्या करिए कि आप इस वाले डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहां लाइए, इसका यहां लाइए, इसका यहां लाइए, इसका यहां, इस वाले का यहां, इसका यहां, इसका यहां, इस एक्सिस पर लेके आएंगे, फिर जोड़ दें, या तो ये करिए, ये तो बहुत गंदी कैलकुलेशन होगी, राइट। तो करना तो यही है कि एक कॉमन एक्सिस पर ले जाकर ही आप जोड़ सकते हैं। सर कॉमन एक्सिस पर लेके कैसे जाएंगे, हमें तो टीचर ने कुछ कुछ ही याद कराए हैं। यहां आप यूज करते हैं parallel axis and perpendicular axis theorem. इनके बिना आप <clears throat> अपनी एक्सिस को शिफ्ट नहीं करवा सकते, ठीक है। तो कंसेप्ट आपका ये हो जाता है कि आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया कभी भी जोड़ें या घटाएं, पहले कॉमन एक्सिस पर लेके जाएं सभी बॉडीज का, फिर उसको या तो आप जोड़ सकते हैं या तो आप घटा सकते हैं, डायरेक्टली आप नहीं कर सकते। तो सर अब यहां पर सभी का अलग-अलग से लेके जाना तो बड़ा इरिटेटिंग है। सर ये वाला लेंथ कितना होगा मुझे पता ही नहीं, हाफ एम आर स्क्वायर तो पता है, ये कितना होगा सर पता ही नहीं, ये कितना होगा सर पता ही नहीं। मैंने कहा अगर आपको कभी भी इस प्रकार की दिक्कत आए तो ये चीज सोचना, ठीक है। मैं इस क्वेश्चन को कॉपी कर लेता हूं, ठीक है, हमारे पास, हाँ मैं इस क्वेश्चन को कॉपी कर लेता हूं क्योंकि ये डायग्राम मेरे को दोबारा ना बनाना पड़े, ठीक है। आइए अब जरा खुद कॉमन सेंस लगाना बेटा। मैं पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास इसके अबाउट निकाल लेता हूं, पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास के अबाउट निकाल लेता हूं, पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास यही होगा, है ना। तो जरा देखना आईसीओएम अगर मैं निकालूं ऑफ सिस्टम, तो ये सारी डिस्क का ऐड करना है लेकिन कॉमन एक्सिस पे। ये वाली जो डिस्क है वन, इसके तो सेंटर से ही पास हो रहा है, तो ये हो जाएगा हाफ एम आर स्क्वायर, और ये सारी डिस्क के लिए डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस है टू आर, ये वाला डिस्टेंस है टू आर, ये टू आर, ये टू आर, ये टू आर, ये टू आर। तो यहां पर आपको क्या लगाना होगा, पैरेलल एक्सिस थ्योरम। इस वाले का पता है हाफ एम आर स्क्वायर और टू आर डिस्टेंस आप शिफ्ट कर दीजिए, तो वहां पर आप छह डिस्क के लिए आप क्या करेंगे, सेंटर के अबाउट आपको पता है, प्लस हमारे पास एम इंटू टू आर का होल स्क्वायर आप इस प्रकार से कर देंगे, है ना। तो ये आपका हो जाएगा seven by two M R square plus हमारे पास, आ, ट्वेंटी फोर, है ना, फोर आ जाएगा, six four twenty four M R square, ये आ गया आपका।
अब जैसे आपको पूरे सिस्टम का सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता लग गया है, तो अब आप पूरे सिस्टम का ही, पूरे सिस्टम का ही तो आपको इसके अबाउट चाहिए था, तो ये डिस्टेंस कितना होगा, R R N R diameter है। तो अब आप पूरे सिस्टम का ये जो भी आया है इसको ही शिफ्ट कर दीजिए, तो आपका आंसर क्या आएगा बेटा, that will be I C O M of system plus mass of the system, पूरे सिस्टम का मास इनटू हमारे पास perpendicular distance that is three R का होल स्क्वायर, ये आपका आंसर आएगा। तो सिस्टम का आपका आ रहा है seven by two M R square plus twenty four M R square plus पूरे सिस्टम का मास है सात डिस्क है सेवन एम इंटू हमारे पास नाइन आर स्क्वायर. इसको आप सॉल्व करेंगे, you will get your answer. इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आपको मिल जाएगा, शायद 181 कुछ आता है, ठीक है, एक बार आप टेस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसी के ऊपर आपके ये वाला क्वेश्चन आपका होमवर्क हो गया, आपको ये ट्राई करना है, ठीक है, क्योंकि ये कंसेप्ट रिपीट हो रहा है, एक ये वाला भी आपको ट्राई करना है, ठीक है। तो I think मैंने दो क्वेश्चन रखे हैं एडिटिव सिस्टम के, एक क्वेश्चन एडिटिव का मैं आपको और करा देता हूं, ठीक है। The circular disc D1 of mass M1, ठीक है, आपकी एक सर्कुलर डिस्क D1 है ये वाली, ठीक है, of mass M1 and radius R has two identical disc D2 and D3, identical है, mass radius same, of the same mass and radius are attached, uh, rigidly at, at the opposite end as shown in the figure, ठीक है। The moment of inertia of the system about O O इस वाले पे आपको बॉडी को घुमा रहे हैं, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अब आपको बताना है। ये भी अब आपका क्या हो गया, एक एडिटिव सिस्टम, ठीक है, एडिटिव सिस्टम सबको जोड़ के ही बना रहे हैं। तो आपके पास तीन बॉडीज हैं, I one plus I two plus I three, तो आपको करना ही है, लेकिन आप कॉमन एक्सिस पर पहले लेके आइए। आप क्या करें, कॉमन एक्सिस पर लेके आए, तभी आप इसको जोड़ सकते हैं, अदरवाइज आपका आंसर गलत आएगा। तो चलिए अगर मैं इसकी बात करूं तो पहली डिस्क मेरे पास कुछ इस प्रकार से थी, ठीक है, सिस्टम की बात करते हैं तो इस प्रकार से आपकी एक डिस्क है, तो इस वाली एक्सिस के अबाउट इसका I one की बात करूं तो हाफ एम आर स्क्वायर, तो यही हो गया बेटा, इसका ही हो गया है। अब हमारे पास एक डिस्क इस प्रकार से है हमारे पास यहां पर ऐसे, ठीक है। तो जरा ये देखना, इस डिस्क का डायमीटर के अबाउट तो आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है, डायमीटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है one by four of M R square. अब आप कितना डिस्टेंस शिफ्ट कर लीजिए, आर डिस्टेंस, तो इसका इधर चला जाएगा, तो ये वाला यहां पर आई टू इस एक्सिस के अबाउट कितना आएगा, one by four of M R square, centre के अबाउट आ गया, plus M into R square, कुछ इस टाइप से आया, तो ये आपका आ जाएगा five by four of M R square. And same thing third वाले के लिए भी यही होगा, क्योंकि वो भी तो सिमेट्रिकली ही रखा हुआ है। अगर अब आपको आंसर रिपोर्ट करना था तो आप कहेंगे हाफ एम आर स्क्वायर इस वाली डिस्क का, और ऐसी आपकी दो डिस्क हैं तो जिसका आ जाएगा five by four of M R square, ऐसी। तो ये कितना आ जाएगा बेटा, M R square by two, ठीक है, प्लस हमारे पास five by two M R square कुछ इस प्रकार से, six M R square by two इस प्रकार से, three M R square, that will be your answer. तो इस बार आपका आंसर कितना आ जाएगा बेटा, हमारे पास three M R square, that will be your answer. तो ये क्वेश्चन है आपके एडिटिव के। अगला हमारे पास ये भी होमवर्क है। अब इसमें स्फेयर्स, एक रॉड है, दो स्फेयर्स हैं, ये आपको ट्राई करना है। ये कंसेप्ट रिपीट हो रहे हैं बेटा, तो प्लीज बॉडी चेंज हुई, कंसेप्ट सेम है कि सबके मोमेंट ऑफ इनर्शिया को कॉमन एक्सिस पर लाइए और फिर आप उसको जोड़िएगा, ठीक है। तो ये आपका रिपीटेटिव क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन नेगेटिव का, एक नेगेटिव वाले की भी बात कर लेते हैं। इस प्रकार के आपको तीन चार क्वेश्चन मिल जाएंगे रिसेंट ईयर्स में, ठीक है। मेरे को उस समय ऑपरेटर के पास टाइप्ड नहीं था तो मैंने नहीं रखा है, लेकिन अगर आप देखेंगे 2019 या 20 में भी दो बार आ चुका है। और इसी प्रकार से I think पूरे में से इस वाले को हटाया है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है, स्फेयर के लिए भी करा हुआ है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। This is a concept of negative systems. क्या है? नेगेटिव सिस्टम्स। तो नेगेटिव सिस्टम्स, जब भी आपकी बॉडी में से कोई बॉडी हट जाए तो कंसेप्ट बहुत सेम है, कंसेप्ट बिल्कुल ही सेम है कि आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया घटा दीजिए, I bigger, I bigger minus I smaller, आप बड़े में से स्मॉलर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया घटा दीजिए, लेकिन गलती मत करना, बिना कॉमन एक्सिस पर लाए आप उनको घटा नहीं सकते। तो सबसे पहले आपको कॉमन एक्सिस पर लाना है और फिर आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया को घटा सकते हैं। अब जरा देखिए, from a uniform circular disc of radius R, एक आपकी डिस्क है, इसी प्रकार से स्फीयर का भी क्वेश्चन है, ठीक है। एक आपकी यूनिफॉर्म सर्कुलर डिस्क है of radius R and mass is nine M, mass कितना है आपका nine M. A small disc of radius R by three, इसका जो रेडियस है that is R by three. हम लोगों ने यहां पर is removed as shown in the figure. The moment of inertia of the remaining disc about an axis perpendicular to the plane of the disc and passing through the center of the disc. हमें इस पूरे सिस्टम का मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसके अबाउट बताना है? The moment of inertia of the remaining disc, जो बची कुची डिस्क है, about an axis perpendicular to the plane of the disc and passing through the center, ये कुछ इस एक्सिस के अबाउट बता रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, आपने बॉडी को हटाया है तो नेगेटिव सिस्टम है, नेगेटिव मींस कुछ ना कुछ रिमूव हुआ है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया घटाने हैं, लेकिन कैसे? कॉमन एक्सिस पर। तो आइए इसका कंसेप्ट जरा हम लोग देखते हैं। मान लीजिए कि आपके पास यहां पर एक पूरी की पूरी डिस्क है, ठीक है, यहां पर आपके पास एक पूरी की पूरी इस प्रकार से डिस्क थी, ठीक है। तो आई बिगर, यही आपका ओ है जिसके अबाउट मेरे को मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए। आई बिगर कितना होता? एक डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है हाफ, मास है इसका नाइन एम और रेडियस है आर स्क्वायर, तो that is nine M R square by two. ये पूरी बड़ी डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बेसिकली आपका हो रहा होता। भाई सर्कल बिल्कुल परफेक्ट बन रहा है, परफेक्शन आ रही है हमारे में, ठीक है। अब आपने यहां से एक छोटी डिस्क को हटा दिया है, है ना। अब आपने यहां से एक छोटी डिस्क को हटा दिया है। अगर मैं बात करूं इतने का आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है, है ना। ये वाला डिस्टेंस आपका कितना दे रखा है, यहां से ये वाला distance is given as two R by three. तो यार जो आपने ये चीज हटाई है ये भी तो डिस्क ही हुई ना, इसका मास कितना होगा पहले ये निकालिए, तभी तो आप सेंटर से इसको शिफ्ट कर पाएंगे, है ना। तो चलिए हम लोग यूनिटरी मेथड लगा लेते हैं। एम प्राइम हमें नहीं पता है, ठीक है, क्योंकि इसका अपने सेंटर के अबाउट कितना मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, one by two M prime, इसका मास और रेडियस था आपका आर बाई थ्री, तो ये हो जाएगा आर बाई थ्री का होल स्क्वायर ऐसे। अब एम प्राइम नहीं पता तो यूनिटरी मेथड भाई, पाई आर स्क्वायर एरिया में आपका मास था नाइन एम, पर यूनिट एरिया में कितना हो जाएगा nine M by pi R square. और अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो इसका एरिया कितना आएगा बेटा, pi into R by three का whole square pi R square by nine. Area का वन बाय नाइन हो रहा है तो मास भी वन बाय नाइन मतलब एम आने वाला है। तो pi R square by nine में जो आपका मास होगा that will be nine M divide by pi R square into pi R square by nine. अगर आप देखें तो इसका मास आ रहा है एम। तो आई स्मॉलर कितना होगा अबाउट सेंटर, अपने ही सेंटर के अबाउट, that will be, ये भी एक डिस्क है तो half M R by three का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा एम आर स्क्वायर, नौ दूनी अट्ठारह, ये आ गया। क्लियर? अब ये नहीं कि इसमें से ही इसको घटा दे, ना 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 ना, पहले आपको अपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया को यहां से यहां शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमें रिजल्टेंट किसके बारे में बात करनी है, रिजल्टेंट इस एक्सिस के अबाउट करनी है। तो यहां से यहां शिफ्ट करोगे ना, अभी आपने क्या निकाला ये, तो ये डिस्टेंस शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास आएगा I smaller, I smaller about O, that will be I C O M plus M mass of the body into H square आप करते, तो ये आपका कितना आया M R square by eighteen.
plus m into two R by three का होल स्क्वायर। यही तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि ये डिस्टेंस कितना है, टू आर बाई थ्री का होल स्क्वायर। तो अगर आप देखें तो ये आ जाएगा बेटा M R square by eighteen plus, uh, four M R square by nine. अगर आप एलसीएम ले लेते तो ये आता M R square plus eight M R square, तो ये आता nine M R square by eighteen, that will be one by two M R square. अब आप यहां पर आंसर की बात करें, अब आप माइनस कर सकते हैं, तो आपका I bigger minus I smaller आप कर सकते हैं, क्योंकि अब आप कॉमन एक्सिस पे ले आए तो बिगर की एक मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना था, nine M R square by two, nine M R square by two minus हमारे पास M R square by two, तो ये eight M R square by two आपका four M R square, that will be your answer. इसका जो आंसर आएगा that will be your four M R square. तो नेगेटिव सिस्टम को आपको ध्यान रखना है, ठीक है, नेगेटिव सिस्टम को आपको ध्यान रखना है। चला जाए आगे, अगला क्वेश्चन वेरिएबल मास सिस्टम का, इसके ऊपर जेई ने बहुत सारे क्वेश्चन करे हैं, पूछे हैं। एक क्वेश्चन है आपका लेंथ वाला, वो भी मैं करा रहा हूं। एक क्वेश्चन है आपका एरिया वाला, वो भी मैं करा रहा हूं। इसके बाद इसी टाइप से देखो फंक्शन वेरी हो रहा है, आपका क्वेश्चन वेरी हो गया, आपका फंक्शन वेरी हो रहा है, आपका क्वेश्चन वेरी हो गया, आपका फंक्शन वेरी हो रहा है, आपका क्वेश्चन वेरी हो गया। और आप देख सकते हैं कितनी बार आ रहा है, है ना, ये कितनी बार आपसे रिपीट करवा लिया है। तो अब हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम लोग इस चीज को सीख लें, है ना। तो वन डी का भी ये क्वेश्चन करा रहा हूं, वन डी का ज्यादा रिपीट नहीं हुआ है, टू डी का जो क्वेश्चन ज्यादा रिपीट हुआ है। तो टू डी वाले के लिए मैंने सेंटर ऑफ मास पे एलिमेंट लेना आपको बताया था, DM lambda dx, DM sigma DA, DM rho dV, तो डीए आपका क्या होगा two pi R D R. ये सारी चीजें मैं एक बार आपको यहां पर समझा रहा हूं। इसके बाद तीन क्वेश्चन आपके लिए है, सिमिलर भले ही है लेकिन ये रिपीटेटिव फॉर्म में है, तो आपको आने के चांसेस फिर से बनते हैं, तो आपको ये क्वेश्चन के कंसेप्ट को तो मिस नहीं करना है, ठीक है। चलिए बेटा इस क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। The linear mass density of a thin rod AB of length L varies with, uh, varies from A to B as shown as. जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक पतली सी कोई रॉड है, ठीक है, इस प्रकार से आपकी पतली सी कोई रॉड है, this point is your A and this point is your B. यहां से किसी भी x distance पर जो आपका यहां पर लैम्डा है, That is given as lambda naught into one plus x by L. आपको देखते ही पता लग जाना चाहिए कि लीनियर मास डेंसिटी वेरी कर रही है, तो मतलब रॉड कहीं ना कहीं मास वेरिएशन हो रहा है। अब आपको जो फॉर्मूला पता है one by three M L square कोने के अबाउट होता है sir, one by twelve M L square sir centre के अबाउट होता है, वो फॉर्मूला इज नॉट वैलिड। भले ही रिजल्ट से वो आ जाए, कैलकुलेट हो सकता है फंक्शन ऐसा हो कि रिजल्ट वही दे रहा हो, लेकिन आप डायरेक्टली नहीं कर सकते, ठीक है। तो आइए, हमारे पास ये दे दिया है from A, if M is the mass of the rod, इस पूरी रॉड का जो मास है दैट इज एम, ठीक है हमारे पास, then its moment of inertia about an axis passing through A and perpendicular to the rod is, इस वाली एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका क्या होगा हमें ये बताना है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है आपको सिस्टम को जोड़ना पड़ेगा, तो चलिए सिस्टम को जोड़ते हैं, ठीक है। सेंटर ऑफ मास में भी रॉड का जब मास वेरी हो रहा था तो मैंने आपको कंसेप्ट बताया था, फॉर्मूला उसका वहां अलग है यहां अलग है, बस और करना कुछ नहीं है, ठीक है। आइए जैसे समझ लीजिए ये आपकी रॉड है, आप यहां पर इसको घुमाना चाहते हैं। रॉड के लिए हमेशा आप क्या करेंगे, एक्स डिस्टेंस पे एक छोटा सा एलिमेंट लेंगे dx थिकनेस का, जिसका मास आपका आएगा dm, that will be equal to lambda into dx। अब हर x डिस्टेंस पे लैम्डा अलग है तो ये कितना होगा, lambda into one plus x by L into dx, यही आएगा, one plus x by L है, एक्स स्क्वायर है, एक्स बाई एल, ठीक है, ये आ गया। भाई देखो अगर एक छोटा सा पार्टिकल इस एक्सिस के अबाउट घूमेगा तो उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो ये है, तो इसका स्मॉल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका क्या होता, ठीक है, स्मॉल मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता इसका मास इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर। तो di की अगर आप बात करेंगे बेटा तो dm कितना है, lambda naught into one plus x by L into हमारे पास एक्स स्क्वायर dx, ये di आ गया। अब जैसे जैसे आपके एलिमेंट वेरी करेंगे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वेरी करेगा, और आपको इसी एक्सिस के अबाउट सबका चाहिए। तो अब जरा देखना वेरिएबल क्या है जिसके साथ d लिखा होता है बेटा। अब आप x को चेंज करिए कि ये रॉड बन जाए। x को मैं कहां से कहां चेंज कर सकता हूं, जैसे ही मैं x की वैल्यू जीरो डालूंगा मेरे एंटर पंटर पहला ये आएगा, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया। फिर ये रॉड, ये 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 ये, आप ऐसी अपने एलिमेंट्स को रखते चले जाइए और आपका जब लास्ट एलिमेंट यहां पर आएगा for x equal to L, आपकी रॉड बन चुकी होगी और इसके अबाउट आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ चुका होगा। क्लियर? तो अब हम लोगों को अगर टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए तो इंटीग्रेशन ऑफ di करना पड़ेगा। इस पूरे का आपको इंटीग्रेशन करना है फ्रॉम जीरो से L ऑफ लैम्डा नॉट, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर ले जाते हैं, x square plus x cube by L d x.
अब तो इंटीग्रेशन आसान है, लैम्डा नॉट आपने बाहर निकाल लिया। अब जरा देखना, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन बनेगा एक्स क्यूब बाय थ्री और इसका बनेगा एक्स की power four by four L, ऐसा फ्रॉम जीरो टू एल। जैसे आप upper limit minus lower limit डालेंगे तो ये आपका हो जाएगा एल क्यूब बाय थ्री बेटा, और एक एल एल कट जाएगा तो एल क्यूब बाय फोर आपका ये हो जाएगा। अगर मैं एलसीएम ले लूं बेटा तो हमारे पास लैम्डा नॉट एल क्यूब और सेवन बाय ट्वेल्व, ठीक है, सेवन बाय, अरे इंक खत्म हो गई रे, रबड़ आ रहा <laughs> ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका सेवन बाय ट्वेल्व हमारे पास लैम्डा नॉट एल क्यूब, ये आ गया। अब तुम ताकोगे टुकुर टुकुर की आंसर ही नहीं मैच कर रहा है, क्यों? क्योंकि इन्होंने चालाकी क्या करी है, मास एम दिया है, लैम्डा नॉट को हटाना पड़ेगा। ध्यान से समझिए, हमारे पास जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो लैम्डा नॉट एल क्यूब आया। अब किसी प्रकार से अगर हम लोग एम को हटा, एम को ले आए यहां पर तो काम बन जाएगा। जरा देखना, टोटल मास तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएम होगा ना भाई, तो इंटीग्रेशन अगर मैं बात करूं तो lambda naught into one plus x by L into d x, यही तो था डीएम। इसको जीरो से एल इंटीग्रेट कर लेते हैं तो ये आपका क्या आएगा, लैम्डा नॉट बाहर आ जाएगा, वन का इंटीग्रेशन एक्स बनेगा जिसमें अपर लिमिट डाल देंगे एल, और ये बनेगा आपका L by two. Upper limit ये देखो एक्स स्क्वायर बाई टू बनेगा, अपर लिमिट डालोगे L square by two L, L L cut जाएगा एल बाई टू, तो ये आ रहा है आपका lambda naught three lambda naught by L, है ना, ओए three three lambda naught L by two that is equal to M. हम लोग क्या करते हैं ना, लैम्डा नॉट एल को निकाल लेते हैं, that is two M by three, ये आपके पास आ गया, उठा करके वहां रख दो, ठीक है। तो जो आपका आंसर आ रहा था I answer that was, that was seven by twelve lambda naught L ऐसे निकाल लेते हैं, एल स्क्वायर ऐसे रख लेते हैं, और लैम्डा नॉट एल कितना है आपका टू एम बाई थ्री, तो मैं यहां पर रखूं seven by twelve into two M by three into L square, तो ये सिक्स हो जाएगा, छह तीन अट्ठारह, सात बटे अट्ठारह M L square, that will be your final moment of inertia, seven by eighteen, ठीक है, seven by eighteen, D option that will be your answer. तो देखो इतना भी पूछा गया है और इतना भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा हुआ हमको हार्ट अटैक आता है, तो बेटा हार्ट अटैक नहीं, सीरीज ऑफ हार्ट अटैक आएगा। अगला क्वेश्चन भी मैं आपको करा रहा हूं डिस्क वाला, ठीक है। इसी के ऊपर आपके और भी क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस के लिए भी दे रहा हूं, ठीक है। तो प्लीज आप इस चीज को जरूर करिएगा। A thin circular plate of mass M and radius R has a density varying. अब आपके लिए देखिए कि आपके लिए एक प्लेट है, ठीक है, आपके लिए एक प्लेट है जिसका लीनियर मास डेंसिटी रो जो है वो रेडियस के साथ वेरी कर रहा है। मतलब एक अगर आप फिक्स आर पर चले जाएं तो यहां पर जो आपकी डेंसिटी है that is rho naught into R, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, rho naught into R, where rho naught is constant and R is the distance from the centre, ठीक है। द, अरे भाई आवाज आ रही है ना, एक मिनट रुक जाना बेटा, कई बार ऐसा हुआ है पूरा पढ़ाने के बाद, हाँ आवाज तो आ रही है, पूरा पढ़ाने के बाद पता लगा कि आवाज ही नहीं थी। तो या या the moment of inertia of the circular plate about an axis passing through the plate and passing through its edge is, हमारे पास, अब जरा यहां पर ध्यान से देखो क्वेश्चन क्या पूछा है। The moment of inertia of the circular plate about an axis perpendicular to the plate and passing through its edge, ठीक है, कोई ऐसी एक्सिस के अबाउट आपका ये एक्सिस है, ठीक है, ये वाली आपकी एक्सिस है, इसके अबाउट कुछ अल्फा या ए एम आर स्क्वायर है, the value of coefficient A is. Sir आप कैसे करेंगे, यहां एक्सिस है सर, यहां नहीं है, तो मैंने क्या कहा भाई पहले आईसीओएम निकाल लो, आईसीओएम निकाल लो, फिर शिफ्ट कर लेना, कर सकते हैं। अब ये लेंदी क्वेश्चन है, इंटीग्रेशन भी करना है, फिर शिफ्टिंग भी करना है, ठीक है। आइए अब जब आपके लिए डिस्क की बात आती है, ठीक है, तो मान लीजिए कि हमारे पास इस प्रकार, <laughs> खुद को फील आ रहा, बच्चों को पता नहीं आ रहा नहीं आ रहा, ठीक है, हाँ, तो हमारे पास यहां पर एक डिस्क है, मान लीजिए। अब जो बच्चे मेरे से पहले पढ़े हुए हैं उनको पता है डिस्क कैसे बनाई जाती है, रिंग को जोड़ जोड़ के। आप प्याज खाते हैं, प्याज का जब सलाद में काटते हैं तो आप देखते होंगे, अगर आपने प्याज को हॉरिजॉन्टली काट रखा है तो आप देखते होंगे उसके अंदर छल्ले बनते हैं, छल्ले को अगर आप जोड़ते जाते हैं तो डिस्क बन जाती है। तो आप आर डिस्टेंस पर क्या करें, एक आप आर डिस्टेंस पर क्या करें, एक इस प्रकार से एक रिंग ले लीजिए, ठीक है, ये आपकी एक रिंग हो जाए of thickness dr, of thickness dr। तो जरा इसका moment of inertia that will be dm into r square. अब सर डीएम कैसे निकालेंगे, मैंने कहा था सिग्मा इंटू डीए निकाल लीजिएगा। क्वेश्चन में वेरिएबल है, सिग्मा आपको कितना दे रखा है सर, रो दे रखा है, अरे बात वही है, टू डायमेंशनल के लिए रो और सिग्मा बात एक ही है। तो that is given as rho naught R, तो ये हो जाएगा रो नॉट इंटू आर। इसको अगर आप काट के सीधा कर लेंगे बेटा, बता बता के हमारे प्राण निकल गए, काट के अगर आप सीधा कर लोगे तो उसका जो सरकमफ्रेंस होगा वो लेंथ बन जाएगा और जो उसकी थिकनेस होगी वो उसकी ब्रेथ बन जाएगी। अरे एक रेक्टेंगुलर स्ट्रिप का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, तो डीए हो जाएगा two pi R D R, ये हो जाएगा, है ना। तो आप यहां पे रख दीजिए two pi R D R into R square, कुछ इस प्रकार से डी आई आ गया। That D I is equal to constant चीज निकाल लेते हैं, two pi rho naught R square R की पावर फोर डी आर, कुछ इस प्रकार से। क्लियर? अगर मेरे को टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए तो that will be integration of D I. अब जरा सारे बच्चे लिमिट सोच लो तब तक, two pi rho naught integrate करना है जीरो से जैसे आप जीरो रखोगे तो छोटी सी रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ाते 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 बढ़ाते, जैसे आप कैपिटल आर रखोगे तो आपकी इस वाली रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा, राइट। तो हमारे पास यहां से जीरो से आर आपको इंटीग्रेट करना है, टू पाई रो नॉट, ये बनेगा आर की पावर फाइव बाय फाइव, ये आया आपका आई। सर इसमें तो ससुरा एम है ही नहीं, तो अब एम को भी निकालिए। अगर मैं एम की बात करूंगा तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएम है सर, तो इंटीग्रेशन में आपका आएगा rho naught R into two pi R D R, यही तो था डीएम, सिग्मा इंटू डी ए, ठीक है। अब इसको जरा देखिए, टू पाई रो नॉट ये बनेगा आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन जीरो से आर डी आर, तो ये बनेगा टू पाई रो नॉट, ये होगा आर क्यूब बाय थ्री, ये है आपका मास। तो जरा अगर मैं टू पाई रो नॉट को निकाल लूं तो ये आ जाएगा three M by R cube, right. तो हमारे पास जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया था, moment of inertia was two pi rho naught R की पावर थ्री, ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है, या चलिए अभी आर की पावर फाइव ऐसे डिवाइडेड बाय फाइव, ये आया था आपका two pi rho naught R की पावर फाइव बाय फाइव, है ना। अब जरा देखना, इसको अगर मैं यहां रख दूं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका आएगा थ्री एम बाय आर की पावर थ्री इंटू आर की पावर फाइव बाय फाइव, तो ये कट जाएगा three M R square by five, that is your moment of <laughs> इसके बाद तो करने का सोच रहा हमारा मन नहीं कर रहा है, three M R square by five, ठीक है। हाँ थ्री, देखो इन्होंने चमका भी रखा है एक ऑप्शन, लेकिन ये आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है क्योंकि हमें इस एक्सिस के अबाउट चाहिए। तो आप कितना शिफ्ट करेंगे, आर डिस्टेंस अभी और शिफ्ट करेंगे, ठीक है। तो इन्होंने कहा है बेटा लाश को लात मारेंगे, <laughs> आईआईटी वालों ने सोचा है लाश बना देंगे बच्चे को लात मारेंगे। तो I answer that will be I C O M plus M H square आपका रहेगा। सेंटर ऑफ मास के अबाउट आ गया है three by five M R square plus M into R square, तो eight by five M R square, तो यही है ससुरा ए, ठीक है, eight by five D option, that is your answer. अब ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना jee mains में अगर आते हैं, ये कब करने चाहिए? आपको आता है, पता है इंटीग्रेशन, पता है क्या लिमिट आनी है, क्या होना है, सब पता है, लेकिन आप इसको पहले नहीं करते क्योंकि देख रहे हो कितनी कैलकुलेशन, दो बार इंटीग्रेशन करवाया, फिर वैल्यू सब्स्टिट्यूट कराई, फिर आपने पैरेलल एक्सिस भी लगवाया, है ना।
मैं अगर पर्सनली होता तो इस क्वेश्चन को बिल्कुल आखिरी में करता, अगर समय बचेगा तो करूंगा, अदरवाइज इसकी जगह दो आसान क्वेश्चन कर लेंगे ना केमिस्ट्री के, लाल में पीला डाल के नीला निकालेंगे। <laughs> ठीक है, अगला क्वेश्चन आप ही लोगों के लिए है, ये वाला भी, ये वाला भी एंड ये वाला भी। ठीक है, तो ये फंक्शन वेरी कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको यहां पर इसको ट्राई करना है। अब बात आती है हमारे पास अगले पार्ट की, जहां पर हम लोगों को टॉर्क और टॉर्क की एनालिसिस करनी है। यहां पर भी आपको सिमिलर क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे। एंगुलर मोमेंटम वाला पार्ट इसके बाद हम लोग करेंगे, फिर लास्ट में रोलिंग। ठीक है, अ सिलेंडर, हमें नहीं पता सिलेंडर क्या होता है, बस हम क्वेश्चन करने आए हैं। <laughs> Uniform rod of mass M and length L is pivoted at one end so that it can rotate in vertical plane. ठीक है, मतलब इस टाइप से एक रॉड है, ठीक है, सिलेंडर प्लेंडर क्या है, ठीक है, हाँ स्प्लेंडर पता है। <laughs> रॉड है, इसको कोने में हम लोगों ने ऐसे हिंज कर रखा है। अब मुझे मस्ती आ रही है भाई साहब, दिमाग खराब हो गया उस क्वेश्चन को करके। ठीक है, तो ये ऐसे हमारे पास रोटेट कर सकते हैं ना वर्टिकल प्लेन, सी फिगर। नहीं भी दिखाओगे तो क्या ही करना है, क्वेश्चन तो छोड़ ही देंगे एग्जाम में। There is a negligible friction at pivot, अगर होता भी तो वो भी क्या ही कर लेते। The free end is held vertically, ठीक है, above the pivot and then release. मतलब आपने क्या करा है, इसका जो फ्री एंड है, ये देखो, ये तो पिवट कर दिया तो फिक्स एंड हो गया, ये फ्री एंड आपने वर्टिकली कर रखा है ऐसे। And then release the angular acceleration of the rod when it makes an angle theta with the vertical is. जब ये रॉड हमारे पास थीटा एंगल बना रही है तब इसका अल्फा क्या होगा, ठीक है, हमारे पास क्लियर। तो इन्होंने क्या कहा है, यूनिफॉर्म रॉड है ना, मास एम दे दिया है, लेंथ एल है, यूनिफॉर्म है, मास एम लेंथ एल, ठीक है। Uh, pivoted at one end so that it can rotate in a vertical plane. See figure. There is a negligible friction at the pivot. The free end is held vertically above the pivot and then release. The angular acceleration of the rod when it makes an angle theta with the vertical is. अब जरा देखते हैं, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपका जो रॉड था इनिशियली कुछ ऐसे सिनेरियो में था, ठीक है, जो आपका रॉड था इनिशियली कुछ ऐसी सिनेरियो में था, ठीक है। अब यहां पर इसका देखो यूनिफॉर्म रॉड है, ये आपका पिवट है, इस पॉइंट के अबाउट ये घूमेगा, ठीक है। तो इसका जो खुद का सेंटर ऑफ मास है वो कहां पर होता, आपका एल बाय टू डिस्टेंस पर होता। अब जैसी ये रॉड आपकी, ठीक है, जैसी ये रॉड, अरे हाँ, जैसी ये रॉड आपकी घूमेगी कुछ ऐसे, ठीक है, हमारे पास ये रॉड कुछ इस प्रकार से ऐसे आएगी, तो सेंटर ऑफ मास भी कहीं ना कहीं नीचे आया होगा, है ना, सेंटर ऑफ मास भी हमारे पास कहीं ना कहीं नीचे आया होगा। सर ये आया कैसे होगा, आपने हल्का सा इसको यहां पे डिस्टर्ब कर दिया, उसके बाद ये यहां से यहां पर, मान लीजिए ये एंगल आपका थीटा, इसी प्रकार से है ना क्वेश्चन में, थीटा या अल्फा, थीटा हमारे पास आया है। अब देखो हमारे पास यहां पर ये रोटेट हमारे पास हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है mg का जो टॉर्क है, पहले जरा देखो टॉर्क जीरो था, mg का टॉर्क जैसे जैसे परपेंडिकुलर डिस्टेंस बढ़ता चला जाएगा टॉर्क वेरिएबल होगा, और अगर आपका टॉर्क वेरिएबल है तो अल्फा भी आपका वेरिएबल होगा। इन्होंने इस थीटा पर क्या अल्फा है वो पूछा है। तो मैं यहां पर क्या करता हूं जरा देखना, हमारे लिए वर्क डन की बात करी जाए कि अगर आप देखें तो ग्रेविटी यहां पर लग रही थी, mg इधर है, ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास इतना फॉल कर गया है, है ना, सेंटर ऑफ मास इतना हमारे पास नीचे आ गया है। तो अगर आप देखें तो work done by gravity is equal to, यार ये वाला क्वेश्चन ना वैसे बाद में होना चाहिए, तो मुझे लगा था ये सिंपल वैसा है, लेकिन चलिए कोई नहीं। हमारे पास हाफ काइनेटिक एनर्जी फाइनल, क्योंकि आपने थोड़ा बहुत तो रिवाइज किया ही होगा तो आप कर सकते हैं, बीच में आ गया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर आप देखें तो ये पूरा एल बाई टू है और ये वाला लेंथ भी आपका एल बाई टू है। अगर आप इसको देखेंगे तो ये कितना आ जाएगा बेटा, L by two cos theta. तो ग्रेविटी ने इतने लेंथ पर हमारे पास काम किया है, है ना, इतने लेंथ पर हमारे पास काम किया, पॉजिटिव वर्क है, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं प्लस एम जी, ठीक है, M G into L into one minus L by two into one minus cos theta is equal to half rod का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा कोने के बाद one by three half I omega का स्क्वायर। इस समय ये कितने ओमेगा से हमारे पास घूम रहा होगा हमें ये पता लग जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में तो angular acceleration of the rod when it makes an angle theta with the vertical पूछा है, तो यार यहां पे इस समय का उस इंस्टेंट की बात कर रहा है, चलो ये, ये भी निकाल ही लेते हैं, ठीक है। तो ये आपका देखो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो है, तो ये हो जाएगा M G L by two into one minus cos theta is equal to half one by three rod कोने के बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया ये इंटू ओमेगा का स्क्वायर। अगर आपको ओमेगा चाहिए था तो आप ये बता सकते हैं कि जब ये थीटा एंगल पर आ चुका होगा रॉड कितने ओमेगा से घूम रही है। लेकिन क्वेश्चन में अल्फा पूछा था, तो इस इंस्टेंट पर जब अगर आप देखें इस समय के ही इंस्टेंट पर आपसे अल्फा पूछा है, है ना। देखो the angular acceleration of the rod when it makes an angle theta, इस समय आपका अल्फा क्या होगा, तो जरा देखना आपका जो वेट है वो तो नीचे लग रहा है mg, ये आपने एंगल दे दिया है थीटा। अगर मैं बात करूं तो ये वाला एंगल, ये वाला length is L by two, तो भाई टॉर्क इज इक्वल टू, ये वाला पार्ट अलग है, अगर आपको ओमेगा निकालना है तो आप यहां से निकाल सकते हैं। अगर मैं यहां पे बात करूं तो torque is equal to I into alpha, तो इस समय टॉर्क क्या लगेगा, जरा देखो ये लाइन ऑफ फोर्स हो गया into perpendicular distance is your torque, है ना। तो L by two cos theta, L by two sine theta ये आएगा, ठीक है। तो टॉर्क हो जाएगा M G into L by two sine theta is equal to rod कोने के about one by three M L square into alpha. उस इंस्टेंट की बात कर रहा है तो उस इंस्टेंट पे तो इक्वेशन बना ही सकते हैं, ठीक है। ये कैपिटल एम ले लेते हैं, ठीक है। तो अब काटा पीटी कर लेते हैं बेटा, एम से एम चला गया, एल से एल चला गया, तो ये आ जाएगा आपका g sine theta, three g sine theta by two L is equal to alpha. ये आपका उस समय का आंसर होगा, ठीक है। Three g sine theta by two L, three g sine theta by two L, three g sine theta by two L, ये टॉर्क का ही था। मुझे लगा ओमेगा पूछा है कि जब ये नीचे गिरेगा तो ओमेगा कितना होगा, तो work done by gravity equal to final kinetic energy minus initial. तो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अगर ये वाला पार्ट होता, नॉट इन क्वेश्चन लिख देता हूं, लेकिन आप इस क्वेश्चन को जरूर एक बार इस प्रकार से भी देखिए, ओमेगा अगर आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो क्या इसी के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है? यस, इसी प्रकार का आपको एक और क्वेश्चन मिलेगा, आप इसको ट्राई करेंगे। और भी आया हुआ है क्या? नहीं। अगला क्वेश्चन भाई देखो, टॉर्क की जो बेसिक डेफिनेशन है, torque is equal to R cross F, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आए हुए हैं। एक क्वेश्चन जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड मेरे को लग रहा था वो मैं करा देता हूं। एक, दो, तीन, चार, पांच, भाई पांच क्वेश्चन आपके आ रखे हैं, तो ये अब आपके होंगे होमवर्क। प्लीज आप भाई जो रिपीटेटिव क्वेश्चन है उनको मत जाने देना हाथ से, प्लीज आप उनको अलग-अलग फॉर्म में ट्राई जरूर करिए, ठीक है, ट्राई जरूर करिए, ठीक है। तो आपके इतने सारे क्वेश्चंस इसी सेम कंसेप्ट पर आपके होंगे, ठीक है। आइए तो एक क्वेश्चन मैं करा देता हूं, 2019 का हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है। तो a slab is subjected to two forces F1 F2 of the same magnitude F as shown in the figure, ठीक है। हम लोगों ने दो फोर्सेस लगाए हैं F1 F2, magnitude same है, ठीक है। हाँ, व-, आ, इन स्लैब क्या है, in X Y plane with F one X along Z axis, ये आपने जेड एक्सिस पर लगाया है। And the point two I cap, जो ये पॉइंट है that is two I cap plus three J cap. चलिए ये देखना, ये जेड एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, गलती नहीं करनी, ये वाई एक्सिस है, ये आपका ओरिजिन है। The moment of these forces about point O, moment of the force कहने का मतलब कहीं पर आपको ये मिल जाए, moment of the force means घुमाव, मोमेंट मतलब होता है कितना घुमाव क्रिएट हो रहा है, एंगुलर मोमेंटम, मोमेंटम एक बॉडी को कितना घुमाव क्रिएट कर रही है। टॉर्क हमारे पास मोमेंट ऑफ फोर्स है, ठीक है। तो बेसिकली आपको क्या निकलवाया गया है, टॉर्क निकलवाया गया है, वैल्यू दोनों की एफ है। अब जरा देखना जो इसमें कंसेप्ट और आगे वाले क्वेश्चन में आपका कंसेप्ट यूज होगा, concept is basically torque is equal to R cross F.
कई बच्चे आर एफ साइन थीटा या अरे कई बच्चे आर एफ साइन थीटा याद रखते हैं, उससे गड़बड़ हो जाती है क्योंकि उनको याद नहीं रहता कि टॉर्क क्रॉस प्रोडक्ट से आता है और क्रॉस प्रोडक्ट से आ रहा है तो डायरेक्शन मैटर करेगी। तो आप ऑर्डर क्या रख रहे हैं, आर क्रॉस एफ रख रहे हैं या एफ क्रॉस आर रख रहे हैं, उससे आंसर आपका अलग अलग आएगा। ठीक है, तो आइए बेटा जरा आप देखते हैं, torque is a vector quantity, तो दोनों वेक्टर्स का जो नेट टॉर्क होगा, ध्यान से देखो, तो वो तो वेक्टर है तो वेक्टर एडिशन कर देंगे, है ना, तो इंडिविजुअल टॉर्क्स निकाल लेते हैं। तो पहले वाले फोर्स की बात करें, पहले वाले को मैं इसको मान लेता हूं, तो ये आपका एफ के कैप है, फोर्स हो गया एफ के कैप, ठीक है। और इसका अगर आप आर वेक्टर की बात करें तो आर वेक्टर है two I cap plus three J cap, R vector is two I cap plus three J cap. जो सेकंड फोर्स है उसको समझिए, इसका जो आर वेक्टर होगा वो कैसा होगा, यहां से यहां, ये छह मीटर है भाई, इतना ही लेंथ तो गए हो ना, सिक्स मीटर इस कोने पर लगा है, तो ये आपका होगा आर वेक्टर, इसका एक्स में नहीं गए, zero I cap plus six J cap plus zero K cap, यही तो है आर वेक्टर। यहां पे वाई एक्सिस है, गलती क्योंकि बच्चे जनरली क्या करते हैं, आई आदत होती है सिक्स आई कैप कर देंगे। अब बताइए फोर्स इसी प्लेन में लग रहा है और थर्टी डिग्री पर लग रहा है, इसका टॉप व्यू बनाओ, अदरवाइज आपको दिक्कत होगी। अगर आप ऊपर से देखते तो आपको क्या दिखाई देता, एक ऐसी शीट दिखाई देती है ना। अगर आप ऊपर तो जेड एक्सिस आपको यहां दिखता, ये आपको दिखता वाई एक्सिस और ये आपको दिखता एक्स एक्सिस, हाँ या ना, ये आपको ऐसे कुछ दिखाई दे रहा होता, ये Z axis, Y axis, X axis और आपका ये वाला लेंथ चार मीटर और ये वाला लेंथ छह मीटर, और आपका फोर्स कैसे दिखाई दे रहा होता इस पॉइंट पर, इसी प्लेन में। देखो जेड एक्सिस आपका बाहर है आउटवर्ड, ठीक है, इसी में, इसी प्लेन में आपका फोर्स है एफ, अगर यहां थर्टी डिग्री है तो यहां थर्टी डिग्री है। अगर आप इसको रिजॉल्व कर लेते तो इस डायरेक्शन में फोर्स आएगा एफ कॉस थर्टी और इस डायरेक्शन में आपका फोर्स आएगा एफ साइन थर्टी। अब जरा देखना, फोर्स की बात करें तो इसका फोर्स क्या है, एक्स एक्सिस में कितना है, एक्स एक्सिस में इस डायरेक्शन में कितना है, अपोजिट डायरेक्शन में minus F sine thirty I cap, minus क्यों, एक्स एक्सिस के उल्टा है, ठीक है। वाई एक्सिस इधर है, इधर लग रहा है minus F cos thirty J cap, ये आ गया। तो अब आपके पास दोनों आर और एफ आ गए, दोनों टॉर्क निकाल लो। तो टॉर्क वन आपको निकालना है R one cross F one, order याद रखना है, डिटर्मिनेंट मेथड याद रखना है, आई माइनस जे के। सबसे पहले आर की बात करें तो टू थ्री जीरो और एफ की बात करें तो इसका के कैप में था जीरो जीरो एफ। तो डिटर्मिनेंट सॉल्व करते आई में अगर आप देखते, आई में अगर आप देखते तो थ्री एफ आता minus zero, minus J cap में अगर आप देखते तो टू एफ आता माइनस जीरो, प्लस के कैप में अगर आप देखते तो जीरो माइनस जीरो। तो यहां पर आपका कितना टॉर्क आ रहा है, three F I cap minus two F J cap. This is your first torque. क्या आया, फर्स्ट टॉर्क। क्लियर। अब बात आती है सेकंड टॉर्क की, ठीक है। अब बात आती है आपके सेकंड टॉर्क की, तो इसमें आप करेंगे are to cross F, तो डिटर्मिनेंट लेते आई माइनस जे के, आपका जो are to है वो था zero six zero, zero six zero, और आपका ये वाला वैल्यू है F sine thirty minus F by two I cap minus F, ओए हाँ एफ साइन थर्टी और F cos thirty root three by two J cap, यही आता बेटा, राइट। तो जरा यहां पर देखें, एफ आपका बाहर ही ले लो या चलो ये आ गया minus F by two minus F root three by two और जीरो, राइट। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। हमारे पास अगर आप देखें आई में आपका क्या आएगा बेटा, यह आएगा सिक्स इंटू जीरो और into zero, zero minus zero, minus J में आपका क्या आएगा बेटा, इसको और इसको कट करेंगे zero into zero, plus K cap में आपका क्या आएगा बेटा, this into zero minus of minus F by two into six, यही आता। तो ये तो जीरो हो गया, जीरो हो गया, minus minus plus three F K cap. तो आपका नेट टॉर्क कितना आएगा, that will be three F I cap minus two F J cap plus three F K cap, कुछ इस प्रकार से आपको मिलेगा three minus two plus three, three minus two plus three, ठीक है, three minus two plus three, three three, ये ए ऑप्शन आपका आंसर होगा। इसमें पूरा डिटेल्ड है, इसलिए मैंने ये वाला क्वेश्चन करा दिया। इसके बाद आपके सिंपलिस्टिक फॉर्म में क्वेश्चंस हैं, आप इनको जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बेटा हमारे पास जो ये कह रहा है, a rigid massless rod of length three L has two masses. एक रॉड है जिसका मास नहीं है एक साइड पे, इसी प्रकार के I think और भी क्वेश्चन है क्या, ठीक है, नहीं इसके प्रकार के ऊपर नहीं है, लेकिन ये इसी के जैसे पिछ अगला क्वेश्चन का कंसेप्ट आप क्लब करेंगे और क्लब करने के बाद उसके ऊपर तीन चार क्वेश्चन है, एक दो तीन चार पांच, पांच क्वेश्चन हैं सिमिलर चीजों के ऊपर। तो मैं एक क्वेश्चन पूरा वाला खोल के बता दूंगा आपको अच्छे से, इसका कंसेप्ट यहां से सीखेंगे और फिर आपके होमवर्क आ जाएंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो हम लोग यहां पर बात करते हैं इस क्वेश्चन की, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन और अगले क्वेश्चन से कंसेप्ट बिल्डिंग करेंगे और बाकी क्वेश्चन आप एक बार ट्राई करेंगे, ठीक है। A rigid massless rod of length 3L, rod का लेंथ क्या है 3L, has two masses attached at the end as shown in the figure. एक 5m not का है, एक 2m not का है। ये आपका हिंज पॉइंट है, यहां L है, यहां 2L है। The rod is pivoted at point P in the horizontal axis, मतलब ये रॉड थी 3L length की, मैंने P यहां कर दिया है, इधर 5m not है, इधर 2m not है, ये डिस्टेंस 2L है, ये डिस्टेंस L है, ठीक है। हाँ, when release from the initial position it instantaneous, देखो ये वही वाला पहले वाले क्वेश्चन, इंस्टेंटेनियस एंगुलर एक्सेलरेशन, उस समय पर क्या होगा, जो ये वाला क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, जो रॉड यहां पर गई थी ये वाला, इसमें भी यही पूछा है एट एन एंगल थीटा उस समय अल्फा क्या है। तो आपने torque equal to I alpha का कंसेप्ट लगाया था, तो यहां पर भी अगर आप देखें तो इस वाले क्वेश्चन को उठा करके मैं इसके साथ क्लब कर दूं क्या, चलो ठीक है आप समझ जाओगे, ठीक है, कंसेप्ट सीखना इंपॉर्टेंट है। तो अब, अब आप जैसे ही इसको रिलीज कर रहे हैं उस समय का अल्फा आपको यहां पर बताना है, ठीक है। तो भाई देखो रॉड का तो कोई मास है नहीं, तो ये मोटी सी रॉड लग रही है, इसको थोड़ा पतला कर लो जिससे आपको थोड़ा आसान लगे, ठीक है, क्योंकि मेंटली भी कई बार क्वेश्चन इरिटेट करता है। ये पॉइंट पी था, at a distance of L, rod का कोई मास नहीं है, at a distance two L अगर आप बात करें तो यहां पर जो वजन होगा that is two M naught G बेटा, इसका वजन हो जाएगा ना, और यहां पर वजन कितना होगा फाइव एम नॉट जी। अब हमें बताना है इसका अल्फा क्या होगा, तो मैं देख लेता हूं यार, इसका टॉर्क मान लेते हैं ये भारी है, इस साइड ये हमारे पास घूमेगा, ठीक है, अल्फा से। तो torque net is equal to I alpha आपको लगाना है। तो भाई देखो इस पॉइंट के अबाउट ये इस डायरेक्शन में घुमाना, देखो अगर मैं इस पॉइंट पी पॉइंट की बात करूं तो इसका जो भी वजन होगा वो इसको ऐसे घुमाएगा, और इस पॉइंट के अबाउट जो भी वजन होगा वो ऐसे घुमाएगा, मतलब दोनों एक दूसरे को अपोजिट सेंस में घुमाने की बात कर रहे हैं, दोनों का टॉर्क अपोजिट है। तो इसका टॉर्क क्या होगा फाइव एम जी, मैं इसको अगर पॉजिटिव ले रहा हूं तो five M naught G force आ गया इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, पॉजिटिव ले रहा हूं, दूसरे को नेगेटिव लेना पड़ेगा। यार एक बॉडी पर एक फोर्स इधर है, एक फोर्स इधर है, दोनों का इफेक्ट अलग है, एक राइट साइड ले जाना चाहता है, एक लेफ्ट साइड ले जाना चाहता है, दोनों अपोज कर रहे हैं, तो आप नेट फोर्स में F one minus F two करते हैं, वही सेम चीज, ठीक है, टॉर्क के लिए। तो यहां आएगा टू एम नॉट, अगर मैंने गलत माना होगा तो आंसर नेगेटिव आ जाएगा, two M naught G into two L equal to, अब आई ऑफ दिस सिस्टम, पूरे सिस्टम का moment of inertia into alpha आपको करना है। जरा देखना हम लोगों का आंसर पॉजिटिव आ रहा है, मतलब रॉड इसी सेंस में घूमेगी, एम नॉट जी एल ये आ गया।
सर अब आई क्या रखें? रॉड का वन बाय ट्वेल्व, सर रॉड का शिफ्ट करना पड़ेगा, अरे रॉड का मास ही नहीं है तो सर अब अरे भाई इस वाले बॉडी के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक बॉडी है फाइव एम नॉट की, इसका डिस्टेंस कितना है एल स्क्वायर, ये हो जाएगा, और एक बॉडी है टू पॉइंट मासेस का वो क्वेश्चन है भाई, और ट्वेल्व का स्क्वायर, तो ये आपका कितना आ जाएगा five M naught L square plus four two eight M naught L square, आठ पांच तेरह एम नॉट एल स्क्वायर, कुछ इस प्रकार से आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहां रख लेंगे आप तेरह M naught L square into alpha. तो भाई साहब अब तो हो गया बल्ले बल्ले, एम नॉट एम नॉट गया, एल एल गया, तो ये आ जाएगा आपका G by thirteen L is equal to alpha, G by thirteen L is equal to alpha, C option that will be your answer. चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है एटवुड मशीन प्रॉब्लम। ये आपका क्लास में आपको कराया गया होगा, ध्यान से आपको करना है, ठीक है। और हमारे लिए इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके कई बार आए हैं, ठीक है, तो मैं इसको डिटेल में करा देता हूं। ये अब आपका क्वेश्चन वही, a uniform disc of mass m radius r is mounted on a fixed horizontal axis as shown in the figure, figure नहीं बनाया है। The block with mass hangs, ये इसी टाइप से है, ठीक है, हमारे पास इस प्रकार से आपका क्वेश्चन है। Cord is wrapped around the rim of the disc during the fall of the board, ठीक है, there is no friction, tension बताना है, एक्सेलरेशन बताना है, अगर ये एच डिस्टेंस चला जाएगा तो वेलोसिटी, ये सब सारी चीजें आपको यहां पर बतानी है। तो ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, सेम चीज है, ठीक है, ये भी सेम चीज है, ठीक है, ये भी आपकी सेम चीज है, थोड़े थोड़े से मॉडिफिकेशंस रहेंगे, लेकिन आपको घबराना नहीं है, कंसेप्ट मैं इलेबोरेट करके आपको बता रहा हूं, तो आप कंसेप्ट को सीखिए और अप्लाई करिए, ठीक है। आइए अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है, हमारे पास तो ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन 2020 के बाद रिपीट हुआ, उससे पहले भी आया होगा, 22 14, देखो 14 का क्वेश्चन है ये, लास्ट 2020 में आया है, 21 में आया है, 21 में आया है, 22 में आया है, तो 2014 के क्वेश्चन जिसने लगाए होंगे उसके लिए आसान हो गया, या 14 के नहीं भी लगाए, क्लास अगर ढंग से अटेंड करी होती तो भी आ जाता, ठीक है। A uniform thick wheel with moment of inertia I and radius r is free to rotate, uh, rotate about uh, its center of mass, see figure. A massless string is wrapped around over its rim. हम लोगों ने एक स्ट्रिंग को इसके ऊपर पार कर दिया, and two blocks of mass M one and M two, ठीक है। जब क्लास में कराते हैं तो हम बच्चों को पागल कर देते हैं, ये ये ये, और जेई जो पूछ रहा है ना वो पढ़ लिया कराए, ठीक है। ये चीज मैंने भी सीखी है कि यार देखो पढ़ाने के लिए ना कोई लिमिट नहीं होती, अफरात है, लेकिन मैं क्यों अपनी नॉलेज का प्रदर्शन करूं? बच्चे की रैंक जिस चीज से आसानी से, क्योंकि कई बच्चे बाद में डिप्रेशन में आते हैं, सर इतना सिलेबस इतना कम टाइम, नहीं करना चाहता मैं, ठीक है। जो रेलिवेंट है उसको पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, शिद्दत से पढ़ो, इंजॉय करो अपनी लाइफ को और अच्छी रैंक लाओ। बस जो बच्चे इधर उधर भागते हैं ना वो परेशान हो जाते हैं, फा-, बाद में फिर खुद ही कहते हैं कि सर डिप्रेशन डिप्रेशन नहीं करना ना, सिंपल सी बात है। आप एनालिसिस जितना अच्छा करेंगे, अब देखो एक कंसेप्ट को सीख के अगर आपके पाँच छह साल के पाँच छह क्वेश्चन हो रहे हैं, और अभी तो मैं कम लाया हूं, और भी क्वेश्चन है, कई बार आया है एटवुड मशीन, तो कंसेप्ट कौन सा इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है हमारे को समझना, राइट। तो अब आप इसको छी-, आ, छोड़ रहे हैं, release from rest, the angular speed of the wheel when M one descend by a distance H, ठीक है। जब ये आपका एम वन एच डिस्टेंस से नीचे चला जाएगा तो इसका ओमेगा कितना होगा। अब मैं सारी चीजें आपको यहां पर इलेबोरेट करके समझाऊंगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को डिटेल में बता देता हूं। जैसे मान लीजिए कि आपके लिए यहां पर एक पुली है, ठीक है, ये आई है, इसमें ट्रिक भी होती है वो भी मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। एक साइड आपका एम वन मास है, ठीक है, एक साइड आपका एम टू मास है, ठीक है। M one is greater than M two या M two is greater than M one कुछ दे रखा है क्या? M one is greater than M two, नहीं तो कोई सा भी आप मान सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, जब आप इसको छोड़ेंगे तो ये नीचे जाएगा, ये आपका ऊपर जाएगा और ये अपने एक्सिस के अबाउट घूमेगा, है ना। तीनों मोशन में आएंगे। जब आपको पुली के बारे में डिटेल दे दिया जाए कि पुली का मास इतना है, तो ऑब्वियस सी बात है कि पुली घूमने वाली है, ठीक है। सर लॉज ऑफ मोशन में तो नहीं देते थे, तो लॉज ऑफ मोशन में धागा स्लिप होता था, पुली नहीं घूमती थी। तो अब जरा सबसे पहला काम होता है इनका फ्री बॉडी डायग्राम। तो पहली चीज अगर आप देखें तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम अगर आप बनाएंगे तो ये आएगा बेटा आपका एम वन जी, यहां पर आपका धागा होगा टेंशन टी वन। जब आप पुली की बात करेंगे तो पुली में यहां पर आपका होगा T one, R distance centre के अबाउट, इस साइड आपका टेंशन होगा T two. Sir laws of motion में तो वन स्ट्रिंग वन टेंशन, एक धागे में एक ही टेंशन लेते थे। मैंने कहा क्योंकि यहां पर अगर आप दोनों साइड टेंशन सेम लोगे तो पुली को लो, पुली के लिए टॉर्क ही कहां आया भाई, वजन इसका नीचे लग रहा है सेंटर पर, घुमाएगा ही नहीं। घूमेगी क्यों? क्योंकि एक साइड का टेंशन दूसरे साइड के टेंशन से अलग होगा, ठीक है। और हमारे पास यहां पर जो दूसरा ब्लॉक है इसका वजन है एम टू जी और यहां टेंशन होगा आपका टी टू। अब ये वाला अगर ए एक्सेलरेशन से जा रहा है तो ये वाला लेंथ कंस्ट्रेंट रखेंगे ए एक्सेलरेशन और ये पुली घूमेगी अल्फा से, ठीक है। आइए अब देखना, ये है आपकी ट्रांसलेशन की इक्वेशन में नॉर्मल, ये भी ट्रांसलेशन मोशन और ये आपका प्योर रोटेशन।
ये आपका प्योर रोटेशन। तो इसकी इक्वेशन क्या बनाते बेटा, आप बनाते M one G minus T one equal to M one A. Pulley rotation में तो torque equal to I alpha, तो इस सेंटर के अबाउट इसका टॉर्क होगा T one into R minus T two into R, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में टॉर्क है, ये वाला इसको ऐसे घुमा रहा है, ये वाला इसको ऐसे, तो दोनों का जो भी नेट टॉर्क होगा वो आई इंटू अल्फा होगा। इसके लिए T two minus M two G equal to M two into A, इस प्रकार से आपकी तीन इक्वेशन आएंगी। और जरा ध्यान से देखना, लेंथ कंस्ट्रेंट की बात करें, एक धागे की बात करें, तो इस धागे का एक साइड ए एक्सेलरेशन से इसके साथ जा रहा है, और जो आपकी यहां पर पुली अल्फा से घूम रही है वो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन देगी आर अल्फा। अगर आपका धागा कहीं स्लैक नहीं कर रहा है तो ए दोनों साइड के एंड का एक्सेलरेशन सेम होना चाहिए, ये जितनी एक्सेलरेशन से जा रहा है दूसरा साइड भी उतनी एक्सेलरेशन से आना चाहिए। A equal to R alpha आपका एक कंस्ट्रेंट भी है। तो अगर मैं यहां पे इसी इक्वेशन सेट को देखूं तो ये आ जाएगा M one G minus T one equal to M one A, T one minus T two, ठीक है, आर को इधर ले जा रहा हूं, आई अल्फा को आप रख लीजिए ए बाय are और एक कॉमन are इधर आ जाएगा ए बाय आर स्क्वायर, और इधर आएगा T two minus M two G equal to M two into A. अगर आप यहां पर ठड़क ठड़क करें तो यहां पर M one G minus M two G equal to M one plus M two plus I by R square into A आएगा, और यहीं से आपकी ट्रिक भी बनती है। कई क्वेश्चन में एक्सेलरेशन सीधे पूछा जाएगा तो एक्सेलरेशन है, इसका ले जाने वाला फोर्स नेट फोर्स लिखते थे ना, M one G minus M two G, net force आ गया, डिवाइड बाय टोटल मास, दो बॉडीज तो है ही, प्लस पुली का इफेक्टिव मास, मास होता है आई बाय आर स्क्वायर, आपका ये ए आएगा। एक बार आपका ए आ गया तो put in any equation, put in first equation, अगर आपका ए आ गया है M one G minus M two G equal upon M one plus M two plus I by R square, अगर आपका आ गया है तो M one G minus T one equal to M one into A था, तो M one G minus M one into A, M one G minus M two G divided by M one plus M two plus I by R square equal to T one, आपका टेंशन आ जाएगा। एंड इन इक्वेशन टू अगर आप रखते तो आपका टी टू भी आ जाएगा, तो टेंशन आ गया T, T one T two. अब जरा देखना, हमारे पास इन्होंने कहा है, जरा ध्यान से देखना, अगर आपका ए आ गया है, ध्यान से देखो ए आ गया है, तो अल्फा ऑफ पुली भी आप निकाल सकते थे। क्वेश्चन में अगर आपसे अल्फा ऑफ पुली पूछा जाए तो ये होता है ए बाय are, तो ये आ जाएगा <clears throat> सारी चीजें आप कैलकुलेट आउट कर सकते हैं। M1G minus M2G divided by M1 plus M2 plus I by R square into one by R, ये आ गया। <coughs> जब ये ब्लॉक हमें जरा देखना, हमारे पास M1 वाला ब्लॉक जब हमारे पास चलते चलते h distance आएगा तो ये रेस्ट से स्टार्ट हुआ था, इसकी वेलोसिटी आप निकाल सकते हैं। आप energy theorem, work energy theorem भी लगा सकते हैं, वो बाद में आपको मैं बता दूंगा। लेकिन अगर आप देखें एक्सेलरेशन है तो v square minus u square equal to two A S, तो v is equal to u तो जीरो है, अंडर रूट में two into a M one G minus M two G divide by M one plus M two plus I by R square into H अगर आप करें तो v आ गया। ये बॉडी कितनी स्पीड से जा रही है, धागे का अगर एक एंड v से जा रहा है तो दूसरा एंड पुली के रोटेशन की वजह से होगा ओमेगा, तो ये होगा आर ओमेगा। तो v is equal to R omega constraint अगर आप लगाएंगे तो omega will be v by R, इसी का वन बाय are आप कर दीजिए पूरे मलबे का, तो आपको ओमेगा भी पता लग जाएगा। क्लियर? क्लियर? बोलिए भाई। यस। इसका ऑल्टरनेट, ये तो मैं लंबा लग रहा है, ऑल्टरनेट मेथड एनर्जी से भी आप कर सकते हैं। कैसे? अगर मान लीजिए आपका यहां पर M1 है, यहां पर आपका M2 था, ठीक है, लॉजिकली देखना, अगर ये h distance नीचे जाएगा तो ये h distance ऊपर जाएगा, है ना, और पुली उस समय घूम रही होगी। तो work done by all the forces should be equal to K final minus K initial. तो वर्क डन ग्रेविटी इस पे करेगा M1GH minus इस पे करेगा M2GH equal to final kinetic energy half disc का या जो भी बॉडी है half I omega square minus zero, omega आपका यहां से सॉल्व हो सकता है। क्लियर? अगर आपका ओमेगा आ गया तो V equal to R omega से इस समय इसकी V क्या होगी वो भी मिल जाएगा। तो सर ये तो आसान है, यस, लेकिन तरीके दोनों आने चाहिए ना। हमारे पास इन सारे क्वेश्चंस में आपके यही कंसेप्ट्स कहीं ना कहीं रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, अगला question, shown in the figure is a rigid and uniform 1 metre rod, ठीक है, A B held in a horizontal position by two strings tied to its end and attached to a ceiling. दो धागे, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। The rod is of mass m and has another weight of 2m hung at a distance 75. Rod का मास खुद का कितना है m, तो ऑब्वियस सी बात है यहां mg होगा और इसकी वजह से यहां पर आपका हो जाएगा 2mg।
हमें बता दिया कहां कहां पर है। The tension in the string is, अभी तक जो आप क्वेश्चन कर रहे थे वो मोशन के थे, बॉडी चल रही थी। ये आपका क्वेश्चन है इक्विलिब्रियम का। जरा देखना कि आपकी जो यहां पर रॉड है, दो धागे हैं, ठीक है, तो दो, इधर एक टेंशन T1 मान लीजिए, इधर एक टेंशन T2। Sir दोनों में सेम क्यों नहीं मान सकते? कॉमन सेंस, अभी पता लगेगा। अगर आपका सिर्फ एक वजन होता यहां पे mg बिल्कुल सेंटर पर, तो ऑब्वियस सी बात है ये वजन दोनों बैलेंस आउट कर रहे होते तो आपका सेम होता। लेकिन आपने एक और 2mg इधर भी तो है, 2mg इधर भी तो है, 25 सेंटीमीटर दूर, तो एक साइड पर ज्यादा बल पड़ेगा तो ज्यादा टेंशन हो जाएगा ना भाई, है ना। तो हमारे पास दोनों साइड के टेंशन अलग-अलग है, और ये आपका 50 सेंटीमीटर है और यहां से आपका 50 सेंटीमीटर है। हमें कौन से दोनों टेंशन चाहिए क्या? Tension in string A, A वाले में टेंशन कितना है? तो इसका कंसेप्ट क्या है? इक्विलिब्रियम। देखना अगर आपकी कोई बॉडी चल ही नहीं रही, इक्विलिब्रियम का अगर आपका केस है, या तो बॉडी रेस्ट पर हो या कांस्टेंट वेलोसिटी से हो, या तो रेस्ट या तो v constant हो या फिर ओमेगा कांस्टेंट हो, दोनों केस में तो आपको नेट फोर्स भी आप जीरो कर सकते हैं बॉडी पर, और नेट टॉर्क, बॉडी घूम भी तो नहीं रही ना, ना ही चल रही है ना ही घूम रही है, तो दोनों ही आप जीरो कर सकते हैं। एग्जाम में कैसे पता चलता है कि सर ये रोटेशन का क्वेश्चन है? आप बेसिक से करेंगे, पहले फ्री बॉडी डायग्राम बनाया, अब देखिए ये ट्रांसलेशन इक्विलिब्रियम में है, तो T1 plus T2 की वैल्यू, ठीक है, T1 plus T2 की वैल्यू आपकी 3 mg होगी, यस। और अब अगर मान लो आपने ये इक्वेशन बना लिया, अब आप अटक जाओगे यार कि T1 और T2 तो अब और कौन सी इक्वेशन है, दो वेरिएबल हो गए। तब आपको ये खुद से सोचना है कि यार हमारे लिए ना, हमारे लिए टॉर्क की भी इक्वेशन बनाई जा सकती है, क्योंकि ये बॉडी घूम नहीं रही, और अगर कोई बॉडी घूम नहीं रही होती तो किसी भी पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क कितना होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो मैंने क्या करा, इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क ले लिया, ठीक है, इस पॉइंट के अबाउट ए पॉइंट ले लेते हैं, इसके अबाउट टॉर्क ले लेते हैं, तो torque about A should be zero, ठीक है। ए वाला पॉइंट कौन सा है, ये वाला है ना, ये वाला चाहिए, ठीक है, T1 चाहिए मैं। टॉर्क अबाउट ए, या फिर इसको ए नहीं बी ही है ना हमारा, बी लेते हैं, ठीक है। Torque about B should be zero, और टॉर्क लेना तो आपको आना चाहिए फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। भाई देखो T2 into zero, ये तो एक्सिस पर ही लग रहा है। अगर आप देखें तो plus two M G into हमारे पास total length L by four ले लेते हैं, कट जाएगा वो, ठीक है, plus M G into perpendicular distance is L by two, ये दोनों इस पॉइंट के अबाउट ऐसे घुमा रहे हैं, ये अपोजिट घुमा रहे हैं, तो इसका टॉर्क उल्टा आएगा, minus T one into L. यही आपका टी ए है, ठीक है, यही आपका टेंशन एट ए है। तो अगर आप देखें तो हमारे पास ये तो हट गया, तो ये हो जाएगा T A is equal to, उस साइड इक्वल टू जीरो अगर आप कर दें, ठीक है, उस साइड ले जाएंगे, एल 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 कट जाएगा, M G by two plus M G by two, ये आ गया, तो ये आपका आ जाएगा एम जी, ठीक है, ये आपका आ जाएगा एम जी। तो that is equal to one M G, promotion नहीं कर रहे हैं, आंसर है। <laughs> ठीक है, तो ये आपका आंसर होगा। चला जाए अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, ये क्लास में कराया जाता है यार, ठीक है, ये क्लास में कराया जाता है, ठीक है, अब क्या ही बताएं, लेकिन बच्चे क्लास के नोट्स से नहीं, टॉपर के नोट्स से पढ़ना ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। अच्छा, ये वाला क्वेश्चन हम लोगों ने, ओहो ओहो ओहो, एक मिनट, जो ये वाला कंसेप्ट हम लोगों ने करा है ना, आर क्रॉस एफ निकालने वाला, हाँ, इसी के बेसिस पे ये वाले क्वेश्चन भी हैं, ठीक है। कहाँ गया ये वाला भी मैं करा देता हूं, ये वाला देखो, अच्छा नहीं, ये तो एंगुलर मोमेंटम स्टार्ट हो गया, ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है। Next is our angular momentum, इसकी बात और कर लेते हैं, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन आपके लिए, आप इसको रोलिंग मोशन में माने या जो भी माने, कंसेप्ट आपका सेम है, बेसिक इक्वेशन आपको बनानी आनी चाहिए, ठीक है। ये अगर पिछले साल के इलेवेंथ क्लास के बच्चे जो भी हैं, लक्ष्य में अभी जो जिन्होंने दिया है, आप अपनी रोटेशन कॉपी खोलिए, उसमें ये क्वेश्चन होगा, ठीक है। Solid cylinder length is suspended symmetrically through two massless string, symmetrically है तो उन्होंने टेंशन टी टी दे ही दिया है, ठीक है। अगर असिमेट्रिक होते तब टी वन टी टू लेते। As shown in the figure, the distance from the initial rest position, the cylinder should be unbinding the strings to achieve a speed of 4 meter per second. ये कितना नीचे, ये कितना नीचे जाए, कितना नीचे जाए कि हमारे पास the distance from the initial rest position, ये रेस्ट पोजीशन से इनिशियल कितना नीचे जाए कि ये 4 मीटर पर सेकंड, ओमेगा की बात नहीं है, इसका centre of mass 4 metre per second से चलने लग जाए, ये बात हो रही है हमारे पास, ठीक है। तो आइए इसको मैं प्रॉपर पहले डिटेल में बता देता हूं, क्योंकि अगर एक बार क्वेश्चन आ गया है तो इसमें एक्सेलरेशन क्या होगी, टेंशन क्या होगी, ये भी आपको कैलकुलेट आउट करनी आनी चाहिए। आप एनर्जी से भी करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। ये, ये क्वेश्चन कैसा है, जैसे आप आ, पतंग उड़ाते हैं तो चक्री होती है ना, ठीक है। अब आपने क्या करा, चक्री के ऊपर का जो धागा है उसको पकड़ लिया और छोड़ दिया, तो आपकी चक्री नीचे गोल घूम के जाएगी, तो वो ट्रांसलेट भी कर रही है, उसका सेंटर ऑफ मास नीचे भी जा रहा है और वो गोल भी घूम रहा है, है ना। तो हमारे पास इस प्रकार का ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो अगर मैं इसका साइड व्यू बनाऊं तो कुछ ऐसा आपको दिखेगा, कुछ ऐसा आपको दिखेगा। यहां पर जो दोनों आपकी टेंशंस हैं, मैं उसको टू टी बना देता हूं यहां पर। सेंटर ऑफ मास पे इसका एक वजन आपका एम जी यहां लग रहा होगा, ठीक है, and this will be your R. ये बॉडी नीचे भी जा रही होगी, एसेलरेटेड भी होगी, और ये इस प्रकार से ओपन भी हो रही होगी अल्फा से भी, ठीक है। दोनों मोशन होंगे इसमें, ट्रांसलेटरी प्लस रोटेटरी दोनों मोशन की आपको बात करनी है। तो दोनों की इक्वेशन क्या लिखते हैं, इसकी इक्वेशन आप लिखते हैं F equal to M A. Question में ध्यान रखना है F equal to M A, rotation में torque net equal to I alpha, यही तो करते थे आप, ठीक है। तो दो इक्वेशन बनानी है। जब ये नीचे जा रहा होगा तब आपको दिमाग नहीं लगाना सर घूम भी रहा है, अरे उससे नहीं देखना। ट्रांसलेटरी इक्वेशन अगर मैं बात करूं तो ट्रांसलेशन की इक्वेशन क्या होती है, एमजी ले जाने वाला force minus two T equal to M A, ये आता। रोटेशन की अगर आप बात करें तो जरा ध्यान से समझना, इस पॉइंट के बाद सेंटर के अबाउट हम लोग अल्फा ले रहे हैं, तो two T into perpendicular distance equal to, ये सिलेंडर था सॉलिड, अ सॉलिड सिलेंडर, ठीक है। तो सॉलिड सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर के अबाउट कितना होता है, अगर आपका ये सॉलिड सिलेंडर है, इसका ये वाला मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिस्क के बराबर होता है हाफ एम आर स्क्वायर, ठीक है। तो आई की वैल्यू, ठीक है, आई की value half M R square ही रखनी है, क्लियर। तो two T into R is I alpha, half M R square into alpha आपका ये हो गया, क्लियर, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। अगर आपको, और जरा ये देखना, ये पॉइंट की अगर आप बात करें तो ये पॉइंट स्लिप नहीं करता, तो इसके पास एक ट्रांसलेशन एक्सेलरेशन ए है और रोटेशन की वजह से आर अल्फा भी है। क्योंकि ये स्लिप नहीं कर रहा तो A equal to R alpha आपकी कंडीशन भी है, कंस्ट्रेंट। तो जरा ये देखना, पहली वाली इक्वेशन आपकी क्या बनेगी, m g minus two T equal to M A, और ये बनेगा टू टी, आर को इस साइड ले जाते हैं, equal to M R by two, और अल्फा को ए बाई are रख लीजिए, ये और ये गया, तो ये बनेगा m g minus two T equal to M A, और ये बनेगा two T equal to M A by two, ठीक है। ऐड कर दीजिए m g is equal to three M A by two, ठीक है। तो हमारे पास यम यम चला गया, ए की वैल्यू आ गई टू जी बाई थ्री। और अगर आपके पास ए की वैल्यू बेसिकली आ रही है, ठीक है, अगर आपके पास ए की वैल्यू बेसिकली आ रही है तो आप टेंशन भी निकाल सकते थे। इस इक्वेशन में डाल दो, इक्वेशन नंबर टू में अगर आप डाल दें तो ये आ जाएगा बेटा two T is equal to M, A की बात करें two G by three upon two, ठीक है। तो आपका टेंशन भी आ जाएगा यहां से, है ना। टू टू गया हमारे पास, tension is M G by six, ये आपका टेंशन भी आ जाएगा इन फ्यूचर। अब क्वेश्चन आपके मॉडिफाई हो सकते हैं, तो एक्सेलरेशन भी आप कैसे निकाल, इक्वेशन आपको कैसे लिखनी है, एक्सेलरेशन एंड टेंशन। अब जरा देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है हमारे पास कि the distance from the initial rest position, ये जमीन यहां पर ये कितना नीचे हमारे पास एच डिस्टेंस, ये कितना नीचे जाए कि इसकी स्पीड 4 मीटर पर सेकंड की हो जाए। तो अब आप खुद सोचिए कि इसको आप कैसे करेंगे। जो ये बॉडी है, मान लीजिए कि आपकी यहां से स्टार्ट हुई, ठीक है, आपकी यहां से स्टार्ट हुई, ये आपका mg था, ये आपका 2t था। आप एनर्जी से करना चाहे एनर्जी से कर सकते हैं। अगर ये हमारे इसके पास एक्सेलरेशन कितनी आई है बेटा, आप देखें तो एक्सेलरेशन आपकी आई थी हमारे पास टू जी बाई थ्री। ये कितना एच नीचे जाए कि जब ये इधर जा रहा है तो इसके पास वेलोसिटी 4 मीटर पर सेकंड की हो जाए, u की वैल्यू 0 थी। तो क्या मैं v square minus u square equal to two A S कह सकता हूं? ये आपका 4 का स्क्वायर, 0 का square, 2 into two G by three negative में है तो मैं ऐसे लिख देता हूं minus two into two G by three, acceleration ही होगा ना यहां पर, तो इसको सेम पॉजिटिव ही रखते हैं। 2 into two G by three into H हमें चाहिए, एच की वैल्यू आप यहां से रिपोर्ट कर सकते हैं। क्लियर? एनर्जी से आप क्या कहते हैं, work done by gravity, kinetic energy. अब जरा देखो ये रोलिंग हो रही है, एनर्जी मेथड से आप कैसे जाते, तो आप कहते एनर्जी मेथड से कि हमारे पास M G H is equal to kinetic energy final minus kinetic energy initial. तो आप कहते M G H is equal to half I omega square plus half M V का स्क्वायर, दोनों एनर्जी होती हमारे पास, और v equal to R omega आपका सेटिस्फाई कर रहा होता, तब आप उसको भी कर सकते हैं। V की वैल्यू आपके लिए 4 है, ठीक है, तो आप उसको भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं, ठीक है, आंसर आपका सेम आएगा। अब बात आती है हमारे पास एंगुलर मोमेंटम की, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है बेटा the time dependence of a position of a particle of mass 2 KG is given by. अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, अब हम लोग अपने एंगुलर मोमेंटम वाले पार्ट पे जा रहे हैं। इसका आप अच्छे से अपनी थ्योरी को एक बार, ये वाली लाइट का देख लेना, अच्छे से एक बार अपनी थ्योरी को रिवाइज कर लीजिएगा, जिसमें हम लोगों को एप्लीकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बाद जो अगला पार्ट है जिसपे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं वो ये वाला पार्ट है, ठीक है। तो चला जाए अपने क्वेश्चन में। The time dependence of the position of the particle हमें क्वेश्चन में दे रखा है मास इक्वल टू 2 केजी, ठीक है, और जो इसका पोजीशन आपको दे रखा है R vector that is two T I cap, ठीक है, हमारे पास minus three T square J cap ये आपको दे रखा है। Its angular momentum with respect to origin at T equal to 2 seconds, ठीक है। इस प्रकार के आपके क्वेश्चंस भी कई बार रिपीट हुए हैं। I think आपका यहां पर, ठीक है, हम्म, एक मिनट, हाँ सेट कर लो उसको, बाहर नहीं, उस वाले को बाहर निकालो थोड़ा, हाँ बस बस, ठीक है। तो एक आपका ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क हो जाएगा बेटा, ठीक है। और आपका एक ये वाला क्वेश्चन आपका बिल्कुल सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस हैं, कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूं, रिकॉल करवा रहा हूं, उस चीज को आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। तो चलिए बेटा, जब भी आपका एंगुलर मोमेंटम, देखो angular momentum is also vector quantity, इसका कंसेप्ट अगर आप बात करें, ठीक है, तो हमारे लिए जो कंसेप्ट होता है that concept is L vector is given as R cross P vector. क्या होता है हमारे पास? आर क्रॉस पी वेक्टर, ठीक है। तो आपके लिए ऑर्डर इज वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आप ऑर्डर को ध्यान से नहीं रख रहे हैं तो गड़बड़ है, ठीक है। और मोमेंटम आपके लिए मास इंटू वेलोसिटी है। अब जरा ये देखना, हमें at t equal to two seconds हमें पूछा गया है, at t equal to two seconds. तो पहली बात हमें पोजीशन वेक्टर ये ओरिजिन से ही दे रखा है, तो at t equal to two seconds R vector की वैल्यू क्या होगी हमारे पास, two into two I cap, ठीक है, टू इंटू टू आई कैप और माइनस थ्री इंटू फोर हमारे पास जे कैप। तो ये हो जाएगा आर वेक्टर की अगर आप बात करेंगे four I cap minus twelve J cap, ये आपका आर वेक्टर है, ठीक है। अब बात आती है मोमेंटम वेक्टर की। तो अगर हम लोग मोमेंटम की बात करें तो P is equal to m into V vector. अब ध्यान से देखा जाए तो वेलोसिटी हमें नहीं गिवन है, तो वेलोसिटी तो आपका dr by dt से आ जाएगा बेटा, है ना, वेलोसिटी तो आपका dr by dt से आ जाएगा। तो इसका डिफरेंशिएशन अगर आप कर लें तो हमारे पास क्या आएगा, टू टी का डिफरेंशिएशन वन, टू आई कैप हमारे पास माइनस सिक्सटी जे कैप, ये आपकी वेलोसिटी बेसिकली हो जाएगी, ये आपकी वेलोसिटी बेसिकली हो जाएगी, है ना। और हमें at t equal to two seconds चाहिए, तो अगर मैं बात करूं at t equal to two seconds हमारे पास वेलोसिटी की बात करें तो two I cap minus twelve J cap आपका ये वेलोसिटी हो गया। तो अगर आपको मोमेंटम वेक्टर चाहिए था तो मास इंटू वेलोसिटी अगर आप निकालते तो मास कितना है हमारे पास टू से, तो अगर आप मल्टीप्लाई करते तो four I cap minus twenty four J cap, that will be your momentum vector. तो आपको ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके वेक्टर्स रह सकते हैं, अगले क्वेश्चंस में भी आप इनको प्रैक्टिस करिएगा। अब हमारे पास एल वेक्टर की अगर मैं बात करूं तो ये आएगा आर क्रॉस पी वेक्टर से, तो आपको डिटर्मिनेंट में आई माइनस जे के अच्छे से लिखना है और सबसे पहले आर वेक्टर को रखना है। आपका आर वेक्टर है four minus twelve zero, four minus twelve and zero, और आपका पी वेक्टर की बात करें four minus twenty four, four minus twenty four and zero. ये अगर आप इसको सॉल्व करते बेटा, आई में आपका क्या आता zero minus zero, माइनस जे में आपका आता फोर इंटू जीरो, ठीक है, फोर या फिर zero minus zero, plus K cap में आपका यहां पर आता माइनस ट्वेंटी फोर इंटू फोर, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस ट्वेल्व इंटू फोर, ठीक है, तो ये आपका ट्वेल्व इंटू फोर ही बनेगा, ठीक है, और माइनस में माइनस में twelve into four forty eight K cap, ये आपका आंसर बेसिकली हो जाएगा। तो D option that will be your answer, D option that will be your answer. इसी प्रकार से अगर आप देखें तो ये क्वेश्चन भी आपका एंगुलर मोमेंटम का कैलकुलेशन है 2021 का। ये वाला क्वेश्चन कब का था? 2019 का। जिन्होंने ये ट्राई किया होगा उसका कंसेप्ट ये यहां पर रिकॉल कर पाएंगे 2021 में और फिर 2022 में। तो नो डाउट अब हमारे लिए देखो आर वेक्टर दे रखा है, मास दे रखा है, वी वेक्टर दे रखा है, मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम आपसे पूछा है। तो ये अब आपको मैं होमवर्क में ट्राई कह रहा हूं कि प्लीज आप इन बेसिक चीजों को ध्यान से समझ लीजिए, क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेस यहां पर अच्छे खासे बनते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास एंगुलर मोमेंटम, 2009 का क्वेश्चन है और ये भी क्लास में कराया जाता है। 2009 का क्वेश्चन है, मेरे टाइम फर्स्ट टाइम जब मैंने जेई दिया होगा तब आया था, और शक्ल देख के मैं बता रहा हूं और अपनी शक्ल देख के मैं बता रहा हूं कि ये मैंने नहीं किया होगा, ठीक है, मुझे याद नहीं है मैंने किया भी था या नहीं, लेकिन ऑब्वियस सी बात है ये मैंने कतई नहीं किया होगा। Angular rotation motion first attempt में बच्चे को याद हो और विदाउट कोचिंग पॉसिबल ही नहीं है, तो ये मैंने उस समय तो नहीं किया होगा। लेकिन 2009 के बाद 2011 में भी the moment of angular momentum of the projectile about the point of projection, उसी प्रकार का आपका 2011 में भी आया, ठीक है। तो आपको यहां पर क्या याद रखना है, इस ऐसा ये क्वेश्चन और भी रिपीट हुए हैं, ठीक है, नीट में भी रिपीट हुए हैं। तो मैं कंसेप्ट बता रहा हूं जनरल केस वाला, और जनरल केस वाला एक बार आपके पास आ जाएगा तो किसी पॉइंट पर भी अगर आप बात करें तो आप इसको कैलकुलेट आउट कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं हम इस क्वेश्चन की बात। A small particle of mass m is projected at an angle theta with the x-axis with an initial velocity v naught in the xy plane as shown in the figure. मतलब प्रोजेक्टाइल आपने फेंका है, ठीक है, at a time t less than v naught sin theta by g, मतलब टाइम ऑफ एसेंट से कम, तो पार्टिकल टॉप पॉइंट पर होता है v naught sin theta by g, ये कहीं इधर कहीं होगा। The angular momentum of the particle will be, हम लोग एक जनरल केस का सॉल्व कर लेते हैं। अब हमें angular momentum of the particle about question में होना चाहिए about point of projection, about point of projection, जहां से आपने फेंका है उसके अबाउट एंगुलर मोमेंटम आपका क्या होगा। अगर देखा जाए तो मैं इसको उसी पिछले वाले क्वेश्चन की कैटेगरी में डाल सकता था, लेकिन यहां पे थोड़ा सा प्रोजेक्टाइल मिक्स हो रहा है तो मैंने सोचा एक बार मैं करा देता हूं, और एक और क्वेश्चन ऐसे आया हुआ है तो उसको आप ट्राई जरूर करिए, ठीक है। तो जरा यहां पर ध्यान से देखना, ठीक है, आपने एक प्रोजेक्टाइल को मास m है, v not speed से फेंका है at an angle of theta, तो ऑब्वियस सी बात है एक पैराबोलिक पाथ पे जाएगा। ठीक है, ये किसी भी टाइम पर हो, मान लो यहां पर, यहां पर बनाऊंगा तो कई बच्चों को थोड़ी सी दिक्कत होगी, मैं अभी यहां पर कह देता हूं, जनरल मैं किसी भी टाइम की बात कर रहा हूं, at any time t, at any time t, तो आपको पता है इसका पोजीशन वेक्टर ये हो जाएगा आर वेक्टर, इसमें एक एस एक्स भी आपका आएगा और इसमें एक आपका एस वाई भी आपका आएगा। This will be your S Y and this will be your S X. और इस समय इस पार्टिकल के पास एक वेलोसिटी भी होगी, velocity at any time t, तो मोमेंटम इसका इस प्रकार से होगा। तो अगर आप एट एनी टाइम की बात कर रहे हैं, एट एनी टाइम किसी भी टाइम पर अगर आपको एंगुलर मोमेंटम चाहिए तो एंगुलर मोमेंटम आप आर क्रॉस पी वेक्टर से करेंगे या m into R cross V vector से करेंगे। तो आपको क्या करना चाहिए था, अब कंसेप्ट खुद सोचो कि मेरे को किसी भी समय पर अगर एंगुलर मोमेंटम चाहिए तो वेलोसिटी एट एनी टाइम निकाल ले और पोजीशन एट एनी टाइम। अब ये पूरा आपके थ्योरी से हो गया। कोई भी अगर आप पोजीशन की बात करें तो इसमें एक एस एक्स आई कैप भी होगा और एस वाई जे कैप भी होगा। अगर मैं इसी प्रोजेक्टाइल के you x की बात करूं तो you x हो जाएगा u cos theta, U Y की बात करूं तो ये हो जाएगा u sine theta, A x की बात करें तो जीरो होगा, ए वाई की बात करें तो माइनस जी आपका होगा। ये सारी चीजें आपको पता ही है, बस आपको यहां पर रखना है। ये होगा बेटा U X T plus half A X T का स्क्वायर आई कैप में, और ये होगा U Y T plus half A Y T का स्क्वायर जे कैप में। बस वैल्यू रख दो तो आपका पोजीशन वेक्टर किसी भी टाइम का आ जाएगा। U X is U cos theta into T, A X है ही नहीं, और ये हो जाएगा U sine theta into T minus half G T square आपका जे कैप में। ये आपका आ गया पोजीशन वेक्टर किसी भी टाइम का। ऐसी अगर आप वेलोसिटी एट एनी टाइम की बात करें तो वेलोसिटी भी इसके पास एक एक्स में होगी और एक वाई में होगी, है ना। तो velocity is equal to V X I cap plus V Y J cap है। तो अगर आप देखें तो U X plus A X T I cap plus U Y plus A Y T J cap इस प्रकार से आपको मिलेगी, है ना, इस प्रकार से आपको मिलेगी। अब जरा यहां पर ध्यान से देखना, you x आपका है U cos theta I cap, A X है नहीं, और ये हो जाएगा u sine theta minus G T J cap. आपके पास वेलोसिटी भी किसी भी समय की आ गई है। अब कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ये तो पॉजिटिव आ रहा है, यहां पर नेगेटिव होना चाहिए। अरे टाइम की वैल्यू आप टाइम ऑफ एसेंट डालिए एक बार, करिए एक बार, अगर आपके दिमाग में ये चीज है तो बहुत पहले का कीचड़ है, इसको साफ कर लीजिए। ये जनरल टाइम है, टी की वैल्यू जीरो डालेंगे तो अपने आप you sine theta आ रहा है। अगर टी की value u sine theta by g डालेंगे, ध्यान से देखना, ये अगर आप u sine theta by g डालेंगे, जी जी कट जाएगा, u sine theta u sine theta cut जाएगा, ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। टॉप पॉइंट पर सिर्फ आपका u cos theta velocity होती है, अपने आप आ गया। अगर आप टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट डालेंगे तो यहां वाले टाइम की वेलोसिटी मिलेगी u cos theta i cap में तो आपका होता ही है। जैसे आप यहां पे two u sine theta by g डालेंगे, जी जी कट जाएगा, u sine theta minus two sine theta minus आ जाएगा। आपको पता है जब ये जमीन पे गिरेगा अपने आप ऑटोमेटिकली you sine theta, ये नेगेटिव में आपको बता रहा है। That means आपको ये नहीं कहना कि सर ये तो आपने यहां लिया है, यही चीज मैं अगर यहां लेता तो टाइम की वैल्यू आप डालेंगे तो अपने आप पॉजिटिव आएगा। तो ये किसी भी टाइम की हम लोगों ने बात कर ली है, ठीक है। अब बात आती है एंगुलर मोमेंटम अगर मैं निकालूं तो ये m into R cross V है, तो मैं इसको डिटर्मिनेंट के हिसाब से सॉल्व कर लेता हूं। आई माइनस जे, थोड़ा दूर दूर लिखते हैं, बड़े बड़े फंक्शन है, माइनस जे एन के, ये आपका डिटर्मिनेंट आ गया, ठीक है। आर वेक्टर की अगर आप बात करेंगे तो आर वेक्टर आपका एक्स वाई प्लेन में है, तो ये आएगा u cos theta into T, ये आपका आएगा u sine theta into T minus half G T square और जीरो। और अगर आप वेलोसिटी, वेलोसिटी की बात करें तो u cos theta और यह आएगा u sine theta minus G T zero, ठीक है। अब आपको इसको सॉल्व करना है, m into आई कैप में आपका जीरो जीरो आएगा, जे कैप में आपका जीरो जीरो आएगा, के कैप में आंसर आना चाहिए, प्लस के कैप में आपका आंसर क्या आएगा, अब उसको एनालाइज करते हैं। के कैप में करते तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई होता, तो u cos theta into T into u sine theta minus G T ये आता, माइनस u cos theta, ठीक है, into u sine theta into T minus half G T square ये आता है ना, ये हमारे पास आता u cos theta into T u sine theta minus G T और u cos theta into हमारे पास u sine theta ये आता। अब अगर हम देखें तो ये आ जाएगा m into के कैप में आपका आंसर आएगा m into bracket में, अगर आप इसको ओपन कर लेंगे तो ये आएगा u square sine theta cos theta t ठीक है, minus U U G T square cos theta. इसको अगर आप ओपन करते तो minus U square sine theta cos theta into T, और ये इसके साथ कट जाएगा, ठीक है, और माइनस माइनस प्लस हमारे पास ये आ गया, ये हो जाएगा G T square U by two cos theta. तो ये दोनों तो कट गए हमारे पास, ये वाला और ये वाला तो कट गया, U G T square U G T square cos theta, और ये अगर आप देखें एम, अगर आप यहां से U G T square cos theta अगर आप कॉमन ले लें तो यहां पर आएगा हाफ माइनस वन, तो माइनस हाफ आ जाएगा, minus M U G T square cos theta by two हमारे पास आंसर बेसिकली, और ये किसमें होना चाहिए, के कैप में आपका आंसर होना चाहिए। तो जरा देखा जाए हमारे पास क्या आंसर आ रहा है, माइनस हम्म एक ही ऑप्शन माइन, हाँ ये हाफ के साथ आ रहा है M G V naught T square, यही है ना हमारे पास, M M G V naught T square cos theta by two, बिल्कुल सही, ये आपका आंसर आ रहा है। अब ये आ, आप रिजल्ट जनरल याद भी कर सकते हैं, ठीक है, आप ये जनरल रिजल्ट याद भी कर सकते हैं, और या फिर आप बेसिक से इस क्वेश्चन को सॉल्व भी कर सकते हैं। इन्होंने मैक्सिमम हाइट पर पूछा है तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या हो जाएगा, टाइम ऑफ एसेंट, है ना, कितना टाइम पे वो मैक्सिमम हाइट पर जाता है, टाइम ऑफ एसेंट, वहां पर आप u sine theta by g डाल दें तो आपका आंसर आ जाएगा के कैप में। इन्होंने सिर्फ वैल्यू पूछी है, आप आ, बेसिक से भी जा सकते हैं, हिंट आपको दे देता हूं। मैक्सिमम हाइट पर जब ये होगा तो एंगुलर मोमेंटम, जरा देखना टॉप पॉइंट पर मोमेंटम होता है एम यू कॉस थीटा, ठीक है, थीटा की वैल्यू दे रखी है थर्टी डिग्री दे रखी है, और एंगुलर मोमेंटम अगर आपको निकालना है into perpendicular distance that will be H max, ये भी आपका एक फॉर्मूला होता था u square sine square theta by two g, कराया भी गया होगा। Angular momentum about O S R into P perpendicular या पी इंटू आर परपेंडिकुलर, तो यहां पर हो जाएगा M U cos theta into हमारे पास H max is u square sine square theta by two g, ये आपका माइनस के कैप में आपको आंसर मिल जाएगा। या तो आप इस लॉजिक से जाइए या फिर आप अपने बेसिक जो टाइम पे कैसे वेरी करता है, टाइम पर कैसे वेरी करता है वो याद कर लीजिए, ठीक है। दो बार क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, आगे भी इसके चांसेस हैं। अब बात आती है इस प्रकार का क्वेश्चन मैंने आ, आपको ये जेई एडवांस का क्वेश्चन है, पहले का पूछा, वो बहुत पुराना क्वेश्चन है, और जब मंजिल 2.0 करा रहा था तब मैंने कराया था। देखो जब भी हम लोग क्वेश्चन कराते हैं ना, हर टीचर का जब क्लास चलती है तो कई बच्चे स्पैम कर रहे होते हैं ना, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं जो अच्छा बच्चा होता है ना, जो चुपचाप बैठा है, अगर वो उतना ही ग्रहण कर लेना, उतना ही एब्जॉर्ब कर ले, सर ये सफिशिएंट है या नहीं। टीचर अगर आपके सामने एक क्वेश्चन प्रकट कर रहा है ना, तो वो उसने उसके पीछे बहुत सारी चीजें सोची होंगी कि क्यों इतने सारे क्वेश्चन अगर उसको आते हैं, उसमें से वो एक वही क्वेश्चन क्यों पिक कर रहा है, उसका एक रीजन होगा, ठीक है। अब मैं आपको दिखा देता हूं, ये पुराना एडवांस का क्वेश्चन है, 2021 में आ गया, ठीक है, 2024 में आ गया, ठीक है, और 2021 में आ गया। तो ये दो तीन बार आ गया है। आप इस क्वेश्चन को फिर से अपने हिसाब से ट्राई करेंगे, जो थोड़ी बहुत मॉडिफिकेशंस हैं इसके बारे में आप इसको सोचेंगे। तो ये आपके रिपीटेटिव क्वेश्चंस हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हुआ है, तो ये हाथ से नहीं जाना चाहिए, ठीक है। आइए, a mass m hangs on a massless rod of length L which rotates at a constant angular frequency omega या न्यू कांस्टेंट है, कोनिकल पेंडुलम में घूम रहा है। Mass m moves with a steady speed, मतलब v constant है in a circular path of a constant radius. Assume that the system is, uh, in a steady circular motion with a constant angular speed, omega constant है। The angular momentum of m about point A, अब इस पार्टिकल का जैसे ये कोनिकल पेंडुलम है, ये ऐसे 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 चक्कर काट रहा है, ठीक है, तो इसका एंगुलर मोमेंटम अबाउट ए जो है that is L A, ठीक है, which lies in the positive direction, and the angular momentum of m about point B is LB. इस बॉडी का angular momentum about this point is LB, ठीक है। तो the correct statement for this system is LA is constant both in magnitude and direction, LB is constant in direction but, uh, varying magnitude, LA and LB, मतलब हमें LA और LB के बारे में देखना है। तो आइए इसका मैं आपको डिटेल्ड एनालिसिस बता देता हूं, ठीक है, कि अगर मान लीजिए कि आपका यहां पर एक पेंडुलम है, ठीक है, जो कोनिकल पेंडुलम में इस प्रकार से यहां पर घूम रहा है, ठीक है, जो कोनिकल पेंडुलम से इस प्रकार से यहां पर घूम रहा है एट अ कांस्टेंट ओमेगा बोले या वी बोले, उन्होंने बोल दिया है वी हमारे पास सेम है, मतलब वी हमारे पास चेंज नहीं कर रहा है, ये रेडियस आपका आर है। अगर आप इस पार्टिकल के लिए ए पॉइंट के अबाउट देखें, ठीक है, अबाउट ए, तो एंगुलर मोमेंटम आपका होता है आर इंटू पी परपेंडिकुलर और पी इंटू आर परपेंडिकुलर, इस प्रकार से होता है। तो जो आपका सर्कुलर मोशन है ऐसे, ठीक है, इस पॉइंट ए के अबाउट देखें तो पार्टिकल का जो भी मोमेंटम होगा वो तो टेंजेंशियल होगा, वी आपकी कांस्टेंट है, ये आपका लाइन ऑफ मोमेंटम हो गया, लाइन ऑफ मोमेंटम, हो गया। और अगर आप इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते तो ये तो टेंजेंट है ना भाई, ये तो उस सर्कल के लिए टेंजेंट है। अगर आप इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते तो ये आपका रेडियस ही तो आता। तो एंगुलर मोमेंटम अबाउट ए की अगर मैं बात करता, कोई सा भी आप फॉर्मूला यूज कर लीजिए, एम वी इंटू आर आपका होता, राइट। अब डायरेक्शन वाइज देखें, हमारे पास R cross P, R vector आपका इस डायरेक्शन में बाहर निकल रहा है। मान लीजिए ये मैं पॉइंट ए हूं, ठीक है, और सर्कल में ऐसे ऐसे पार्टिकल मेरे आसपास घूम रहा है ऐसे ऐसे, ठीक है। तो मैं जैसे ही इस पॉइंट पार्टिकल को देखूंगा तो उसका मोमेंटम इधर है, आर वेक्टर इधर है, आर क्रॉस पी करूंगा, एंगुलर मोमेंटम इस पार्टिकल का इस एक्सिस में ऐसे आएगा। This is your angular momentum. ये चाहे किसी भी पॉइंट पर हो, इसका मैग्नीट्यूड अगर मैं बात करूं तो वो कांस्टेंट है। क्यों? क्योंकि ना ही we change कर रहा है ना ही आर चेंज कर रहा है, और इसका डायरेक्शन भी कांस्टेंट है क्योंकि आर क्रॉस we अगर आप किसी भी पॉइंट पर करेंगे तो वो सेम आएगा, तो एल ए is constant. अब बात आती है इसके जरा दूसरे पॉइंट पर हम लोग चलते हैं, ठीक है, इसको कॉपी कर लेता हूं और अब हम लोग इस पॉइंट के अबाउट जरा देखते हैं, बी पॉइंट के अबाउट, ठीक है, इस पॉइंट के अबाउट हम लोग जरा देखते हैं, बी पॉइंट के अबाउट। जब ये पार्टिकल ऐसे चक्कर काट रहा होगा, जब ये इस पॉइंट पर होगा तो इसका मोमेंटम तो इसी डायरेक्शन में हुआ, ये इस वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है, line of momentum, line of momentum अगर आप देखें इस पे है, और अगर आप इसका आर परपेंडिकुलर निकालें तो यहां से ये ऐसे परपेंडिकुलरली इस प्रकार से, this will be your R perpendicular. वो कितना होगा, ये वाला आर और ये वाला एक्स, अंडर रूट में R square plus X square. तो एंगुलर मोमेंटम अबाउट बी की अगर आप बात करें तो M V into perpendicular distances R square plus X square. Value तो आपकी हमेशा कांस्टेंट ही रहेगी क्योंकि we change नहीं कर रहा है, तो वैल्यू आपकी हमेशा मैग्नीट्यूड इज ऑलवेज कांस्टेंट। लेकिन डायरेक्शन को जरा देखना, मान लीजिए मैं पॉइंट बी हो गया, अब वो मेरे आसपास ऐसे चक्कर काट रहा है। अगर मैं इस पॉइंट की बात करता हूं, मोमेंटम इधर था, मैंने आर वेक्टर बनाया, देखो ये दोनों एक एंगल पर हैं, मोमेंटम इधर है और मैंने आर वेक्टर ऐसे बनाया, लेकिन अगर आप देखेंगे तो है तो ये 90 डिग्री पर, बस ये टेढ़ा है। अगर आप देखें आर क्रॉस पी करेंगे तो एंगुलर मोमेंटम ऐसे है, अगर मैं इस पॉइंट पे आर क्रॉस पी करता एंगुलर मोमेंटम ऐसे है। क्या आप समझ पा रहे हैं, एंगुलर मोमेंटम ऐसे ऐसे बॉडी के साथ घूम रहा होगा, बार बार इसकी जो डायरेक्शन है, ठीक है, जो बार बार इसकी डायरेक्शन है वो इस टाइप से चेंज हो रही होगी, तो डायरेक्शन इसकी चेंज हो रही है, तो एंगुलर मोमेंटम बी के अबाउट कांस्टेंट नहीं है। ओवरऑल अगर आप एलबी की बात करें तो ये वेरी कर रहा है, क्योंकि एक वेक्टर है ना भाई, वेक्टर का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों मैटर करता है। अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड वेरी कर रहा तब भी वेरी कहेंगे पूरे वेक्टर को, डायरेक्शन चेंज हो रही है तब भी हम लोग कहते हैं पूरा चेंज हो रहा है। अब आते हैं हम लोग इसके ऑप्शंस पे। L A is constant both in magnitude and direction, true, ठीक है। L B is constant in direction, गलत। L A and L B both are constant in magnitude, गलत। L, L B is constant both in magnitude and direction, गलत, ठीक है। हमारे पास L B magnitude wise constant है, डायरेक्शन वाइज वेरी कर रहा है। एल ए दोनों के हिसाब से कांस्टेंट ही है। तो इसके ऊपर आपके ये दोनों क्वेश्चन है, फिर से बेसिक से आप इनको सोचिएगा। अगला क्वेश्चन है the four point masses each of mass M. तो एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट आउट करना पॉइंट मासेस एंड बॉडी के लिए हमारे पास आए हुए क्वेश्चंस हैं। एक पॉइंट मासेस का सिस्टम, दो पॉइंट मासेस का मैंने ले लिया है, ठीक है। आगे चल के बॉडी वाला भी हम लोग ले लेंगे, ठीक है। तो मैं इसमें आपको एक ये वाला क्वेश्चन करा रहा हूं, एक ये वाला क्वेश्चन करा रहा हूं। ये वाला क्वेश्चन आप एक बार ट्राई करना, this will be your homework, ठीक है, this will be your homework. Similar approach रहेंगी, इसलिए कह रहे हैं ध्यान से करना। Four point masses each of mass M are fixed at the corners of the square of side L. आपके पॉइंट मासेस हैं, क्या है पॉइंट मासेस? एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, ठीक है। पॉइंट मासेस हैं हमारे पास M, M, M and M. ये स्क्वायर ऑफ साइड एल इस प्रकार से हमारे पास है, ठीक है। The square is rotating with angular frequency omega about an axis passing through one of the corner of the square and parallel to its diagonal. ये इसी के प्लेन में है और डायगोनल के बिल्कुल पैरेलल है, ठीक है। अब हमें बताना है the angular momentum of the square about the axis. याद रखना, अगर एक सिंपल एक पार्टिकल अगर चल रहा है ट्रांसलेटरी मोशन में है, तब आप करते थे आर क्रॉस पी, ठीक है। और अगर बॉडी घूम रही है तो angular momentum is given as I of the body about axis of rotation into omega आप करके भी निकाल सकते हैं। अब आई ऑफ द बॉडी आप कैसे ले सकते हैं, कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। इस क्वेश्चन में छोटे छोटे पार्टिकल हैं तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपके लिए डिस्क्रीट मासेस के लिए sigma M I R I का स्क्वायर, छोटे छोटे पार्टिकल के लिए ये करेंगे, और अगर आपके लिए कॉन्टिन्यूस बॉडी है तो I integration of D M into R square. ये आपको याद लर्न भी होने चाहिए। आपने रिंग का केस पढ़ा है, डिस्क का पढ़ा है, सबके मोमेंट ऑफ इनर्शिया याद है, वही आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहां पर रखना होता है, ठीक है। अब चलते हैं इस क्वेश्चन में, ये तो डिस्क्रीट का था। अगर मैं टोटल एंगुलर मोमेंटम की बात करूं तो सभी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया चाहिए भाई, ये तो पॉइंट मास जीरो, इसके लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो जीरो है। अगर मैं इसकी बात करूं तो इसके लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो जाएगा, इसके लिए एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो जाएगा, और इसके लिए एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये हो जाएगा।
ठीक है, क्योंकि आर क्या होता था, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, याद करना है। तो ये आपका डायगोनल के पैरेलल है 45 डिग्री, तो ये एल बाई रूट टू हुआ, ये आपका एल बाई रूट टू हुआ और ये डायगोनल एल रूट टू हुआ। तो अगर मैं टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करूं, एक का तो जीरो हो गया, दो पार्टिकल का एल बाई रूट टू का स्क्वायर है और एक पार्टिकल का एल रूट टू का स्क्वायर है, इंटू हमारे पास क्या होगा, इंटू हमारे पास होगा ओमेगा, ठीक है, इंटू ओमेगा। तो ये एल की वैल्यू कितनी आ रही है, टू एम, ठीक है, L square by two plus हमारे पास two M L square into omega, तो ये कट गया three M L square omega, ये आपका एंगुलर मोमेंटम बेसिकली आ गया। तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा A option, that will be your answer. चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन jee mains 2016 का, इस प्रकार का क्वेश्चन मेरे को लगता है दोबारा रिपीट होने के चांसेस हैं। रीजन बीइंग क्योंकि ये आपकी पूरी डेप्थ एनालिसिस मांगता है। अगर आपने डेप्थ एनालिसिस नहीं करी है, ये क्वेश्चन में आपको दिक्कत आएगी और इसी प्रकार का क्वेश्चन 2016 के बाद अब रिपीट होने के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है। A particle of mass m is moving along the side of a square of side A. एक स्क्वायर है जिसके साइड पर ये हमारे पास ऐसे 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 चलता जा रहा है with a uniform speed, v आपका स्पीड सेम है, in a xy plane as shown in the figure. Which of the following statement is false? कौन सा आपका स्टेटमेंट गलत है about the angular momentum, uh, about the origin? Origin के अबाउट एंगुलर मोमेंटम हमें निकालना है, ठीक है। तो आइए इसको एक बार फिर से हम लोग क्या करते हैं, ड्रॉ करते हैं और बिल्कुल बेसिक से सॉल्व करते हैं, ठीक है, बिल्कुल बेसिक से हमारे पास सॉल्व करते हैं। तब तक आप सोच लीजिए कंसेप्ट क्या लगाना है, ठीक है, तब तक आप सोच लीजिए आपको कंसेप्ट क्या लगाना है। ये वाला जो डिस्टेंस इन्होंने दे रखा है, दिस डिस्टेंस इज आर, ये वाला डिस्टेंस कितना है, R at an angle of 45 degree, और आपका स्क्वायर का साइड इज ए, ये साइड हमारे पास ए है। पार्टिकल आपका कौन कौन से पॉइंट है, A B C D, V से जा रहा है, A B C and D, ऐसे ये हमारे पास जा रहा है, ठीक है। एक बार इधर गया, एक बार इधर जा रहा है, we speed से ही जा रहा है, एक बार इधर गया और एक बार इधर गया, ठीक है। स्क्वायर का साइड ए है, हमें बार बार एंगुलर मोमेंटम अबाउट ओ बताना है, ठीक है। कंसेप्ट क्या है सर? कंसेप्ट अभी भी जो मैं आपको पहले बता रहा था वही कंसेप्ट है। Concept is L is equal to P into R perpendicular और R into P perpendicular आप करेंगे, ठीक है। डायरेक्शन कैसे निकालेंगे सर? ये मैग्नीट्यूड तो आप ऐसे निकाल लेंगे, डायरेक्शन कैसे निकालेंगे? आर क्रॉस पी आपको करना आना चाहिए, अदरवाइज ना ही आप टॉर्क निकाल पाएंगे और ना ही आप एंगुलर मोमेंटम निकाल पाएंगे, ठीक है। तो चलिए जरा देखना, एमवी पार्टिकल चल रहा है ए पॉइंट के अबाउट, ए के लिए बात करें, ठीक है। तो एल की अगर मैं बात करूं तो आर इंटू पी पर, आ, पी है एमवी और आर परपेंडिकुलर जरा देखना, इसके लिए जो लाइन होगी वो ये होगी, तो इसके लिए आर परपेंडिकुलर ये आएगा, तो that is R cos 45, R sine 45, R by root two, ये आपका आ गया। डायरेक्शन जरा देखना बेटा, हमारे पास डायरेक्शन होगा आर वेक्टर आपका इधर है, आर क्रॉस पी, देखो मोमेंटम इधर है, आर आपका इधर हुआ, पी इधर है, आर क्रॉस पी करूंगा अंदर की डायरेक्शन आएगी माइनस के कैप, ये आ गया। एंगुलर मोमेंटम अबाउट बी की बात करते हैं, जब ये पार्टिकल इधर जा रहा है तो लाइन ऑफ मोमेंटम आपका ये हो गया, इसके लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपका ये आएगा, this will be your perpendicular distance. जरा देखो यहां तक तो आपका आर बाई रूट टू हो गया है और ये वाला पार्ट आपका ए है, तो एंगुलर मोमेंटम होगा M V into perpendicular distance is A plus R by root two. और डायरेक्शन की अगर आप बात करेंगे बेटा, देखो ये इधर जा रहा है तो आर वेक्टर बनाते इधर आता, आर वेक्टर देखो ऐसे आता, R vector R cross P करते बाहर की डायरेक्शन आती, तो यहां पर अगर आप बात करें तो ये प्लस के कैप में आपका डायरेक्शन होगा। Angular momentum of the point, uh, from C to D अगर मैं बात करूं, ठीक है, ये आपका ए से बी की जा, जा रहा है, बी से सी की तरफ, सी से डी की तरफ, ठीक है। तो मोमेंटम तो आपका एमवी है, लेकिन परपेंडिकुलर डिस्टेंस की बात करें तो ये आपकी लाइन हो गई और ये आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगा। ये वाला साइड आपका ए है ही और आर बाय रूट टू आपका ये हो जाएगा। तो यहां पर हमारे पास A plus R by root two इस प्रकार से आ गया, ठीक है। और अगर आप देखें आर वेक्टर आप क्या बनाते, आर वेक्टर आप ये बनाते, आर क्रॉस पी करोगे बाहर की डायरेक्शन आएगी हमारे पास प्लस के कैप, ये आपका वैल्यू आ जाएगा। क्लियर। और एंगुलर मोमेंटम अगर आप डी से ए की बात कर रहे हैं तो मोमेंटम तो आपका एमवी है, अगर आप डी से ए की बात करेंगे तो आपका परपेंडिकुलर डिस्टेंस यही वाला आएगा आर बाय रूट टू, ठीक है। और डायरेक्शन जरा देखना, मोमेंटम आप आर वेक्टर बनाते ऐसा बनाते, R vector cross P, R cross P अंदर की डायरेक्शन है माइनस के कैप, ये आपके एंगुलर मोमेंटम आए। तो सारे पार्ट्स को निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए कह रहा हूं ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन पे आते हैं, फॉल्स स्टेटमेंट आपको बताना है जो गलत है। तो इन्होंने कहा है ए से बी का पहले देखते हैं। ए से बी का है minus M V R by root two K cap. A से B minus M V R by root two K cap, तो ये तो सही है, करेक्ट है, ये इसको टिक नहीं करना। बी टू सी की बात करते हैं बेटा, तो ये आ रहा है आपका प्लस में A plus R by root two, B to C A plus R by root two plus K cap, ये भी आपका करेक्ट स्टेटमेंट है बेटा, ठीक है, हमें इनकरेक्ट बताना है। सी से डी की बात करें तो A plus R by root two K cap, ठीक है, सी से डी ये कह रहे हैं माइनस, तो ये आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो गया, ठीक है, तो ये हो गया। और जरा डी टू ए भी मैच कर लेते हैं, D to A is minus R by root two, ठीक है, माइनस डी टू ए हमारे पास माइनस नहीं दे रखा है, तो ये भी आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। इन्होंने कुछ गड़बड़ तो नहीं करी है यहां पर। सी से डी की अगर बात करें, या तो यहां पे फिर प्लस होना चाहिए, jee mains में हमारे पास डबल ऑप्शन नहीं होने चाहिए, ठीक है। अगर मैं यहां पर बात करूं डी से A R by root two है और R cross R cross P करेंगे माइनस ही आएगा, तो यहां पर इनमें से एक ऑप्शन में हमें माइनस लगाने देना चाहिए, minus M V R by root two K cap, ठीक है। तो अभी के लिए हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको माइनस कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि एक ही ऑप्शन रहेगा, कंसेप्ट आपको सीखना है, माइनस, ठीक है, तो ये भी आपका करेक्ट मान लेंगे, ठीक है, होना नहीं चाहिए, हो सकता है ऑपरेटर की गलती हो। और एक R by root two minus A है फ्रॉम सी से डी, ठीक है, सी से डी तो R by root two plus A और आर क्रॉस पी तो हमारे पास बाहर की डायरेक्शन में है, तो ये, ये वाला हमारे पास आंसर हो जाएगा फॉल्स स्टेटमेंट, ठीक है। चला जाए आगे, तो ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। जब ये पार्टिकल यहां से जाएगा तो एनर्जी आपको लिखनी है, यहां से पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक में जाएगी और फिर आपको अपना एंगुलर मोमेंटम अबाउट ओ लिखना है, ठीक है। चला जाए आगे। हाँ, अगले दो क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, ये लाइक एंगुलर मोमेंटम के ये दो केसेस, कंजर्वेशन, मैंने क्या बोला, कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम के ऊपर बहुत क्वेश्चन आए हैं और दो डिस्क को एक के ऊपर एक रख दिया है तो कॉमन ओमेगा कितना होगा और उनका लॉस ऑफ एनर्जी कितना होगा, उसके ऊपर भी बहुत क्वेश्चन आए। तो मैं दो कंसेप्ट आपको बता रहा हूं, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम और डिस्क की कोएक्सियल एक्सिस पर। अब देखो ये आपका होमवर्क है, सेम चीज है हमारे पास, सेम चीज रहेंगी, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन ढूंढ के करने में ना, अलाइन करने में ही दिमाग की दही हो जाती है, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, ठीक है, सब में एक ही चीज चल रही है, ठीक है। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। फिर ये आपका देखो कितने ज्यादा क्वेश्चन आए, इसलिए कह रहा था आपका angular momentum conservation is very important, ठीक है। आइए अब इस क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। मैंने आपको कहा था पहले कि आपको इस बार बहुत क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं कंसेप्ट आपके देखो, परसेंटाइल आपकी तभी बूस्ट होगी जब आप मेन कंसेप्ट जो रिपीट हो रहे हैं उनको सीख जाए, क्योंकि चांसेस यहीं से आएंगे, है ना। तो a thin smooth rod of length L and mass M is rotating freely with angular speed हमारे पास omega naught about an axis perpendicular to the rod and passing through its center. The, uh, two beads of mass m and m and negligible size, छोटे छोटे दो बीड्स हैं मोती टाइप से, are at the center of the rod initially. The beads are free to slide along the rod. The angular speed of the system when the bead reaches the opposite end of the rod is. जरा ये समझना, कंसेप्ट की भी बात करेंगे और वही आपको अप्लाई करना है बेटा। अब देखो यार, यहां पर भी आके अगर आप काम चोरी करोगे, नहीं बाद में कर लेंगे, तो भाई फिर आपका कोई कुछ कर नहीं सकता। मैं सीरियसली बता रहा हूं, एक रैंक बच्चा अपने लिए खुद निकालता है, ठीक है। और अगर आपके पास समय नहीं है तो इस बार के एक बच्चे ने बोला था कि, बच्चे की बहन ने बोला था, सर खुद के लिए सेक्रीफाइस सेक्रीफाइस नहीं होता। बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। और ये बात जब बच्चे से हम, मैं भी कई बार बोलता हूँ कि यार हमने ये चीज सेक्रीफाइस करी, ये चीज सेक्रीफाइस, अरे खुद के लिए कोई सेक्रीफाइस कर रहे हो तो वो सेक्रीफाइस ही क्यों काउंट कर रहे हो, ये तो आप अपने लिए कर रहे हो ना। सेक्रीफाइस तो तब होता कि अगर आप कुछ चीज करके दूसरे के लिए कर रहे हो, है ना। तो खुद के लिए सेक्रीफाइस सेक्रीफाइस नहीं होता है। ये मैंने खुद सीखा एक बच्चे से, और ये बहुत अच्छी लाइफ लाइन है जो मैंने अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करी। क्योंकि क्या होता है जब आप, आप अपने आप को ना हमेशा एक ऐसी सिचुएशन में डालते हो जहां पे आपको पेन फील हो, ये भी होता है, ठीक है। सबकी लाइफ में एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर आप चाहते हैं कि आपको दर्द हो, चाहते हैं कि आपकी लाइफ में और चीजें खराब हो जाएं, आप दुख हो जाएं, लोगों का सिंपैथी गेन करने की सिचुएशन होती है, और लाइफ में आज नहीं तो कल आपके लाइफ में वैसा सिचुएशन आएगा, ठीक है। मेरा आ चुका है और फिर मैं उससे निकल चुका हूं कि रियलाइज हुआ कि यार मैं सिंपैथी पे जी रहा हूं, यार लोग मेरे पे, आ, दया करते हैं तो मुझे अच्छा लगता है, लेकिन वैसा नहीं होना है, है ना। आपको खुद के लिए खड़ा होना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको अपने लिए कहें तो मेहनत करनी पड़ेगी, और उस समय जब आप सेक्रीफाइस कर रहे हो तो आपको लगता है यार मैंने अपने लिए ये, ये करा है, वो आपने अपनी भलाई के लिए करा है, that is not a sacrifice, ठीक है। तो this is the new thing which I learn, और मैं चाहता हूं आप भी वो चीज करें कि अगर आप इसमें टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये आपके लिए इन्वेस्टमेंट है, सेक्रीफाइस नहीं है, ठीक है। तो प्लीज आप मेहनत करते रहिएगा। अब जरा यहां पर देखना कि एक रॉड थी, मास एम है, लेंथ एल है, मास एम है, लेंथ एल है, और ये सेंटर के अबाउट ओमेगा नॉट से घूम रही है, और यहां पर ही दो आपके छोटे छोटे से बीड्स हैं, दोनों के मास एम और एम है I think, है ना, हमारे पास एम स्मॉल एम, अच्छा रॉड का मास कैपिटल एम है, हमने कैपिटल एम ही लिया है। भाई देखो जब आप इसको घुमाने लगोगे तो ये दोनों बाहर की साइड भागेंगे, है ना, दोनों। अगर आपके यहां पर कोई चीज है, अगर आप इसको घुमाओगे तो वो बाहर की साइड सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की साइड भागेगी।
लेकिन आपका एक्सटर्नल टॉर्क कोई नहीं है, कोई खींच के उनको बाहर नहीं ले जा रहा है, आप घुमा रहे हैं, एक्सटर्नल टॉर्क जीरो। जैसे एक्सटर्नल फोर्स जीरो होता है तो मोमेंटम कंजर्व होता है, एक्सटर्नल टॉर्क जीरो है तो torque external is equal to D L by D T, ये हमारे पास लॉ है, ठीक है, हमारे पास second law of rotational mechanics, ठीक है। तो हमारे पास अगर आप देखें टॉर्क एक्सटर्नल जीरो है तो D L by D T आपका जीरो है, means initial angular momentum must be equal to final angular momentum होना चाहिए। अब कैलकुलेशन के ऊपर हमने इतने क्वेश्चन कर लिए तो इसको भी कर लीजिए। अगर आप देखें फाइनल सिनेरियो क्या होगी कि ये कह रहे हैं कि रॉड में दोनों पार्टिकल दूर की साइड भाग गए, ठीक है, कुछ इस प्रकार से ये हमारे पास घूम के कुछ ऐसे हो गए हैं, ये वाला यहां आ गया एम मास और ये वाला यहां आ गया एम मास। तो अब तो क्वेश्चन आसान है भाई, इनिशियल एंगुलर मोमेंटम आपका कितना होता, I into omega, initial angular moment of inertia into omega naught. तो देखो दो पार्टिकल टोटल की बात करें तो रॉड का centre plus m into zero का स्क्वायर प्लस m into दोनों पार्टिकल एक्सिस पर ही है, ये आता तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम आपका आता one by twelve M L square omega naught, ये आता। अब फाइनल एंगुलर मोमेंटम की बात करें तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको फाइनल इंटू ओमेगा फाइनल करना है। अगर आप देखें तो रॉड तो अपने सेंटर के अबाउट ही घूम रही है, one by twelve M L square plus दो पार्टिकल हैं एल बाई टू डिस्टेंस पर, इस प्रकार से हमारे पास ओमेगा फाइनल। तो अगर आप देखें तो ये आ जाएगा one by twelve M L square, ठीक है, one by twelve M L square plus ये आपका आएगा M L square by two, ठीक है, इंटू ओमेगा फाइनल, क्या आ जाएगा। अब आप इन दोनों को इक्वेट कर दीजिए, initial angular momentum equal to final angular momentum, तो हमारे पास क्या आ जाएगा one by twelve M L square omega naught is equal to one by twelve M L square, हमारे पास प्लस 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 हमारे पास अगर हम लोग बात करें प्लस एम इंटू हम लोग यहां पर देखें कितना आ रहा है बेटा, M L square by two, ठीक है, by two into omega final. Question में हमें क्या पूछा गया था, क्वेश्चन में हमें पूछा गया है बेटा कि आ, final angular speed, angular speed जो इसकी फाइनल होगी वो आपको बतानी है, तो ओमेगा फाइनल आपको निकालना है। तो ये आ जाएगा M L square omega naught by twelve divided by M L square plus M L square, और एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है, एलसीएम यहां पर आ जाएगा आपका ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा M L square plus six M L square equal to omega final, ठीक है। तो ट्वेल्व ट्वेल्व कट जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा कैपिटल एम एल स्क्वायर, और एल स्क्वायर भी उड़ा दो, capital M omega naught divided by M plus six M, that will be your answer. ठीक है, m omega naught plus m plus six m, m omega naught m plus six m, C option that will be your answer. तो आपको एंगुलर मोमेंटम लिखना आना चाहिए और कंजर्व करना आना चाहिए। आपको बाद में भी इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत मिलेंगे। अगला पार्ट की पहले मैं थ्योरी बता देता हूं और फिर मैं एक क्वेश्चन भी करा देता हूं, फिर इसके बाद आपको क्वेश्चंस करने हैं। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है पहले इसको पढ़ लेते हैं। Two coaxial disc having moment of inertia I1 and I1 by 2 are rotating with respective angular velocity omega 1 and omega 1 by 2 about their common axis. They are brought in contact with each other and thereafter they rotate with common angular velocity. If EF and EI are the initial velocities, uh, initial and final total velocities, EF minus EI आपको बताना है। अब कंसेप्ट क्या कहता है, जैसे मान लो कि आपके पास एक डिस्क है ऐसे, ये I1 है, ये ओमेगा 1 से घूम रही है, और आपके लिए इस प्रकार से एक और डिस्क है I2 moment of inertia, और ये आपका ओमेगा 2 से घूम रही है। जैसे आप इन दोनों के एक दूसरे के ऊपर रखेंगे तो फ्रिक्शन इन दोनों के बीच में आएगा, फ्रिक्शन की वजह से टॉर्क भी आएगा, लेकिन कोई एक्सटर्नल टॉर्क नहीं है। फ्रिक्शन इस पे लगेगा, फ्रिक्शन इस पे लगेगा, एक्शन रिएक्शन सिस्टम में है तो कोई एक्सटर्नल टॉर्क नहीं है। ठीक है, ध्यान से देखना, एक्सटर्नल टॉर्क आपका नहीं है। तो initial angular momentum must be equal to final angular momentum. अगर आप इनिशियल एंगुलर मोमेंटम की बात करते तो इसका होता I one omega one इस डायरेक्शन में, और इसका अगर आप देखते तो होता आई टू ओमेगा टू। तो initial angular momentum will be I one omega one plus I two omega two, और ये दोनों एक दूसरे के साथ कॉमन ओमेगा से घूमेंगे तो I one plus I two into omega final. तो आपको ओमेगा फाइनल क्या मिलेगा, I one omega one plus I two omega two divide by I one plus I two. क्या आपने कहीं फॉर्मूला देखा देखा सा लग रहा है? Perfectly inelastic collision, M one V one plus M two V two divided by M one plus M two, वही तो है। वहां पर अगर आप इनिशियल एनर्जी की बात करें बेटा तो यह आएगा हाफ I one omega one का स्क्वायर फाइनल और plus half I two omega two का स्क्वायर। फाइनल एनर्जी की अगर आप बात करें half I one plus I two into omega final का स्क्वायर। तो यहां पर जो आपका लॉस ऑफ एनर्जी आता है, क्योंकि फ्रिक्शन रहेगा तो लॉस ऑफ एनर्जी जो आपका आता है बिल्कुल परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन के जैसा आपको मिलेगा, half I one I two divide by I one plus I two into omega one minus omega two का होल स्क्वायर। कुछ इस प्रकार से आपको मिल जाता है, कुछ इस प्रकार से आपको मिल जाता है। दिस इज द लॉस। ठीक है, अब जरा यहां पर ध्यान से देखना इस क्वेश्चन पे। अब थ्योरी ये है, if opposite direction, if omega 2 is in opposite direction, तो आप ओमेगा टू को माइनस ओमेगा टू से रिप्लेस कर दीजिएगा इस सारे फॉर्मुलेस में। क्लियर? तो चलिए बेटा जरा इसकी बात करते हैं। इस क्वेश्चन में क्या कहा है, टू कोएक्सियल डिस्क है हमारे पास हैविंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया, एक कोएक्सियल डिस्क I one है, ठीक है, और एक है आपकी I one by two, ठीक है, रोटेटिंग विद रिस्पेक्टिव, ये ओमेगा वन से घूम रहा है, ये ओमेगा वन बाय टू से घूम रहा है। About the common, they are brought in contact with each other and thereafter they rotate with common angular velocity. If in the same direction दे रखा है क्या एंगुलर वेलोसिटी, चलो ठीक है, नहीं तो माइनस लगाते हैं, अपोजिट बोलते हैं, अभी सेम मानेंगे। If E F is the and E I, देखो आपसे क्या पूछा है, फाइनल माइनस इनिशियल, ऑब्वियस सी बात है लॉस होने के बाद final energy will be less than initial, तो ई एफ माइनस ई आई आपका नेगेटिव होगा, ठीक है। तो आपका ये गया, ये, ओ, ये गया और ये गया, नेगेटिव आंसर आना चाहिए था, ठीक है। तो चलिए लॉस की बात करते हैं, तो लॉस आपका कितना होगा, वैल्यू वाइज कितना होगा, half I one into I one by two upon three I one by two into omega one by two का होल स्क्वायर, माइनस कर दिया है, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा हाफ, ओए हाँ I one, हाँ ठीक तो है, तो हाफ यहां पर I one by two, एक I one हम लोगों ने कट कर दिया, ठीक है, ये कट कर दिया, और ये आ जाएगा आपका थ्री बाय टू, ठीक है, इंटू ओमेगा वन का स्क्वायर बाय फोर, ठीक है, टू टू कट जाएगा, four three twelve, twelve two twenty four, तो आएगा I one omega one का स्क्वायर बाय ट्वेंटी फोर। नेगेटिव क्यों है? क्योंकि फाइनल माइनस इनिशियल कर रहा है, लॉस हो रहा है तो फाइनल एनर्जी कम ही होगी, तो D option that will be your answer, ठीक है, D option that will be your answer. तो ये आपके सारे क्वेश्चंस होमवर्क वाले आपके बनते हैं, ठीक है, सारे क्वेश्चंस आपके होमवर्क वाले बनते हैं। एक कंसेप्ट और है, उसके ऊपर भी दो बार क्वेश्चन आए हैं, जैसे ये वाला क्वेश्चन एक करा देता हूं, फिर मैं उसकी बात करेंगे। इसके बाद हमारे पास एंगुलर मोमेंटम के मेजर कैटेगरी खत्म हो जाती है, फिर हमारे पास रोलिंग मोशन के पार्ट हमारे पास आ जाते हैं, ठीक है। Consider a uniform rod of mass m, four m, ठीक है, and length L pivoted about its center. A mass m moving with a velocity v makes an angle theta equal to pi by 4 to the rod long axis collide with one end of the rod and sticks to it. The angular speed of the rod mass system just after the collision is. ये क्या कह रहा है, हमारे पास एक रॉड है ऐसे, ठीक है, ये अपने सेंटर पर हमारे पास हिंज है, सेंटर पर हम लोगों ने इसको हिंज कर रखा है। एक बॉडी है जो यहां पर, इसका मास है फोर एम, ठीक है, और लेंथ है आपकी एल, और बॉडी का मास कितना है, m mass moving with velocity theta equal to pi by four. तो एक आपकी एम मास की बॉडी है जो इस पर जाके टकराती है, ये पाई बाय फोर 45 डिग्री पर ऐसे हमारे पास जाके इससे टकराती है और इससे स्टिक कर जाती है। तो जैसे ही स्टिक करेगी तो ये घूम जाएगा।
है ना। तो हमें ये बताना है the angular speed of the rod mass system. मतलब ऐसे हम लोगों ने रॉड रखी हुई थी, कोई भी मैंने क्ले ली, <clears throat> clay को इस पे मारा तो ये क्ले जाके इस पे चिपक गई और ये घूम गया। तो जैसे ही कोलिजन हुआ, जस्ट आफ्टर की बात हमें ओमेगा बताना है, जस्ट आफ्टर हमें ओमेगा बेसिकली बताना है। तो भाई देखो, अगर मैं बात करूं कि सर जब कोलिजन होगा तो एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, ध्यान से समझना, जब इस पे कोलिजन होगा तो ये किस पे फोर्स लगाएगा, ये किस पे फोर्स लगाएगा। हिंज जो मैंने पकड़ रखा है, मैं अगर इस पे ऐसे हाथ करूंगा तो मेरे हाथ पे फोर्स झटका फील होगा। तो हिंज के भी ऊपर फोर्सेस आएंगे, कुछ ना कुछ हिंज के भी फोर्सेस हमारे पास आएंगे। तो एक्स फोर्स लग रहेगा तो भाई टॉर्क हो सकता है। अगर मैं रॉड और इसको कंसीडर करूंगा तो रॉड के ऊपर जरा ध्यान से समझना, रॉड के ऊपर आप हिंज के फोर्सेस लेंगे, इस पर ऐसे फोर्स लगा, इस पर ऐसे लगा। अगर मैं इन दोनों को सिस्टम ले लूं तो लॉजिकली है ये दोनों तो इंटरनल फोर्सेस हो गए। एक्शन रिएक्शन अगर कभी भी सिस्टम में आ गए तो इंटरनल हो गए, लेकिन ये तो इंटरनल नहीं है ना, तो ये तो टॉर्क जनरेट कर सकते हैं, और अगर टॉर्क जनरेट कर रहे हैं तो हम कंजर्व नहीं कर पाएंगे। अब बात आती है कंसेप्ट। याद रखना कि अगर हमारे लिए एक्सटर्नल टॉर्क जीरो था तो initial angular momentum must be equal to final angular momentum होता है। लेकिन सर आप खुद ही कह रहे हो कि सर यहां पर हिंज के फोर्सेस की वजह से हम कंजर्व नहीं कर सकते। मैंने कहा यस, लेकिन दिमाग लगाए तो कर भी सकते हैं। कैसे सर? अरे भाई अगर मैं इसी पॉइंट के अबाउट एंगुलर मोमेंटम की बात करूं, ठीक है, angular momentum initial about O and angular momentum final about O, वो कंजर्व रहेगा। क्यों सर? अरे भाई जो भी फोर्सेस आएंगे, ध्यान से समझना, जो भी फोर्सेस आए, मैंने अगर पॉइंट ही ये ले लिया, उन फोर्सेस की वजह से यहां पर टॉर्क क्या हो जाएगा, जीरो। सर इस फोर्सेस का मैं रॉड और पॉइंट मासेस को अपना सिस्टम मान लेता हूं, इन दोनों के फोर्सेस इंटरनल हो गए, उनका भी टॉर्क जीरो। तो अबाउट ओ हिंज पॉइंट के अबाउट आप अपने एंगुलर मोमेंटम को कंजर्व कर सकते हैं। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम रॉड तो रुकी हुई है, ये पार्टिकल की अगर आप बात करें, जरा देखना, आपकी रॉड ऐसे थी, ठीक है, ये पार्टिकल इस लाइन के अलोंग एमवी स्पीड से आ रहा है एट एन एंगल 45 डिग्री। तो आप एंगुलर मोमेंटम कैसे लिखते थे? P into are perpendicular और R into P perpendicular. तो मोमेंटम को रिजॉल्व कर ले, तो ये आपका L by two, ये आपका, ये आपका लेंथ L by two है। अगर आप रिजॉल्व करेंगे mv cos 45 इधर आ जाएगा और mv sin 45 आपका इधर आ जाएगा। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम आपका कितना है, mv sin 45 perpendicular angular momentum into distance L by two और इक्वल टू दोनों स्टिक करके एक साथ घूमेंगे तो आई ओमेगा रॉड को सेंटर के अबाउट घूम रही है, प्लस ये point mass L by two distance पर स्टिक हो गया इंटू ओमेगा।
क्लियर? रॉड के यहां पे चिपक गया ना ये पार्टिकल, तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, one by twelve M L square plus M into L by two का होल स्क्वायर, राइट। तो हमारे पास ये आएगा एम वी साइन व्हाट, ये हो जाएगा M V L by two root two equal to one by twelve, rod का मास फोर एम दे रखा था ना, हाँ, तो four M into L square plus M L square by four into omega, आप अपना ओमेगा निकाल सकते हैं। क्लियर? अब यही सेम चीज आपको यहां दिखाई दे रही है, इस बार हॉरिजॉन्टली हिट हो रहा है, और यही सेम चीज आपका ये ब्लॉक जाके इस पे हिट हो रहा है, तो आप इस हिंज पॉइंट के अबाउट एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर आने के बाद अब नेक्स्ट पार्ट हमारा स्टार्ट होएगा रोलिंग मोशन वाला। तो क्वेश्चन कह रहा है बेटा अ होमोजीनियस सॉलिड सिलेंडर, जो हमें क्वेश्चन में दे रखा है पहले उसको देख लेते हैं। ठीक है, हमें एक सॉलिड सिलेंडर दे रखा है, ओके, तो, अ, होमोजीनियस मतलब हमारे पास यूनिफॉर्म है, ऐसा नहीं कि कहीं मास ज्यादा कहीं मास कम है। Homogeneous solid cylinder roller of radius R, इसका रेडियस आर है, मास इसका एम दे रखा है, pulled on a cricket pitch by a horizontal force, assuming rolling without slipping, angular acceleration of the cylinder is. कभी भी अगर आपके इस प्रकार से क्वेश्चन आए तो आपको यहां पर क्या करना है, सबसे पहले अपना बेसिक फ्री बॉडी डायग्राम बनाना है। ठीक है, तो जो कहा जाता है फिजिक्स में सबसे पहला काम सुंदर डायग्राम, वही हमें यहां पर बनाना है। तो हमारे पास जो रोलिंग बॉडी है हम लोग इस प्रकार से मान लेते हैं। ठीक है, इसका खुद का वजन नीचे होगा, mg हम लोग यहां मान लेते हैं, और आप इसके ऊपर जो फोर्स लगा रहे हैं, अब ये भाई साहब बचपन का वो टायर नहीं है कि जो हाथ मार मार के आप <laughs> पिच को ब-, बराबर करेंगे। आपने कभी ना कभी क्रिकेट देखा होगा तो सिलेंडर के बिल्कुल सेंटर में से रॉड होती है, वहां से आप फोर्स एफ लगा रहे हैं, और ग्राउंड आपका रफ होगा, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग है, तो अगर आप एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं तो फ्रिक्शन आपका इधर, शायद आपने H equal to Z R वाले फॉर्मूले को देखा होगा, H की वैल्यू जेड आर पर फ्रिक्शन फोर्स नहीं होता, उससे नीचे पर फ्रिक्शन फोर्स बैकवर्ड होता, ऊपर अगर आप फोर्स लगाते हो जेड आर की वैल्यू से तो फ्रिक्शन फोर्स आपका आगे रहता है। अगर आपको ये बात याद भी नहीं है और आपको लग रहा है सर फ्रिक्शन फोर्स पीछे क्यों होगा, आप आगे मान लीजिए, अपनी इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, you will get your answer. ठीक है, साइन अपने आप चेंज हो जाएगा। तो अब ये हमारे पास ए एक्सेलरेशन से चल रहा है और ये हमारे पास अल्फा से बेसिकली घूमेगा। तो इस बॉडी के पास दे-, जरा देखा जाए तो रोलिंग मोशन में ट्रांसलेशनल प्लस रोटेशनल दोनों चीजें हैं, तो दोनों की इक्वेशन लिखेंगे। ट्रांसलेशन में आप net F equal to M A लिखेंगे तो F minus F is equal to mass into acceleration किया गया, और रोटेशनल की अगर आप इक्वेशन लिखेंगे तो torque equal to I alpha. अगर आप इसी पॉइंट के अबाउट सेंटर ऑफ मास के अबाउट देखें तो एफ इंटू आर, फ्रिक्शन ने जो टॉर्क दिया है that will be I centre of mass into alpha रहेगा। क्योंकि इन्होंने बोला है कि ये एस, ये यहां पर स्लिप नहीं करना चाहिए, तो अगर आप इस पॉइंट पर देखें जो ये बॉडी है इसके पास एक टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होगी आर अल्फा और एक यहां की एक्सेलरेशन होगी ए। तो ये a equal to R alpha, ये ट्रांसलेशनल है तो a equal to R alpha match करेगा, अल्फा की वैल्यू a by are आपकी होगी। अगर हम लोग यहां पर देखें तो एक इक्वेशन थी minus F equal to M into A और ये आ गई एफ इक्वल टू, देखो सॉलिड सिलेंडर था ना हमारे पास, सॉलिड सिलेंडर का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है, सॉलिड सिलेंडर की अगर आप बात करें तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है हाफ एम आर का स्क्वायर, ठीक है। तो यहां पर आपका जो वैल्यू आ जाएगा हाफ एम आर स्क्वायर और ए बाय आर स्क्वायर, एक अल्फा का ए बाय are आया और एक इसका आर चला गया इस प्रकार से। और आप अगर देखें तो आर स्क्वायर और आर स्क्वायर कैंसिल, अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो ये भी कैंसिल, तो एफ की वैल्यू आपके लिए कितनी आ जाएगी, एम ए प्लस हमारे पास एम ए बाई टू, ये आ गया बेटा। तो F is equal to three M A by two, ये आ गया। ए की अगर आप बात करें तो two F divided by three M आपका, ठीक है, ठीक है, हमारे पास two F divided by three M आपका एक्सेलरेशन आया। लेकिन क्वेश्चन में एक्सेलरेशन नहीं पूछा है इन्होंने, हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, एंगुलर एक्सेलरेशन। तो a equal to R alpha आपके लिए था ही बेटा, a equal to R alpha आपके लिए था ही, तो alpha is equal to A by R. तो अगर आप देखें तो यह आ जाएगा बेटा two F divided by three M R, ये आपका आंसर होगा। तो यहां पर ऑप्शन में देख लेते हैं हमारे लिए two F divided by three M R, इस प्रकार से आपका B option that will be your answer. चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है, a string is wound over a hollow cylinder, जो आपको दे रखा है इस बार, ये होमवर्क है क्या? यस, इस बार का आपका फोर्स इधर है, तो अगर आपको फ्रिक्शन का नहीं पता पीछे लेके चल लीजिए। आप जब फ्रिक्शन की वैल्यू निकालेंगे अपने आप ये नेगेटिव या पॉजिटिव साइन से बता देगी। अगर आपका आंसर नेगेटिव आया तो means whatever direction you are considering is opposite, तो आपका फ्रिक्शन आगे होगा। अगर आपको H equal to Z R का कंसेप्ट नहीं पता है, sir H equal to Z R ये क्या बोल रहे हो, मंजिल लेजेंड सीरीज में जाइए, वहां पर इस कंसेप्ट को बताया है। तो ये वाला आपके लिए सिमिलर क्वेश्चन है, ये आप क्वेश्चन करेंगे अपना होमवर्क में, ठीक है। चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन है, a solid sphere and a solid cylinder. एक आपका सॉलिड स्फीयर है, ठीक है, और एक आपका सॉलिड सिलेंडर है, ठीक है, एक आपका सॉलिड स्फीयर है और एक आपका सॉलिड सिलेंडर है, ठीक है। जरा देखना, of identical radius approach and incline with the same linear velocity, दोनों को हम लोगों ने सेम लीनियर वेलोसिटी v दे रखा है। Both rolls without slipping all throughout, कहीं पर भी स्लिपिंग नहीं हो रहा है। The two climbs up maximum height, हमारे पास एक हाइट अटेन होती है एच मैक्स, ठीक है। तो स्फीयर की अलग है, सिलेंडर की अलग है, हमें H sphere by H cylinder बताना है। अब कंसेप्ट हमारे पास क्या है, कंसेप्ट हमारे पास सिंपल है कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है ऑफ अ रोलिंग बॉडी, ध्यान से समझना क्योंकि रोलिंग मोशन एक ट्रांसलेशन और रोटेशन का कॉम्बिनेशन है, तो काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन भी होती है प्लस काइनेटिक एनर्जी रोटेशनल भी हमारे पास होती है। और बॉडी अगर रोल कर रही है v equal to R omega आपका सेटिस्फाई बेसिकली कर रहा है विदाउट स्लिपिंग के केस में। This is a condition, right. तो अगर आप देखें उस बॉडी जो भी आपकी, अभी मैं जनरल बॉडी की बात कर रहा हूं, जो भी बॉडी आपने यहां पर भेजी है ये रोल विदाउट स्लिपिंग कर रही है और कितनी हाइट पर ये जाएगी, ठीक है। तो अगर आप यहां पर बात करें तो काइनेटिक एनर्जी आपकी जो भी है that is half M V का square plus half I omega का स्क्वायर। अभी हम लोग एक दो बॉडीज हैं तो जनरल बॉडी ले लेते हैं, तो moment of inertia radius of gyration के टर्म में रख लेते हैं, ठीक है। Half M K square into omega को अगर आप देखें तो v square by R square, v by R, sorry v by R आपका हो जाएगा। यहां रखेंगे तो ये आएगा v square by R square, तो ये वैल्यू आएगी बेटा हाफ एम वी का square into one plus K square by R square, कुछ इस प्रकार से। ये आपकी काइनेटिक एनर्जी है और ये काइनेटिक एनर्जी टोटल जब ये मैक्सिमम हाइट पर जाएगा तो एम जी एच इस प्रकार से बन जाएगी, है ना। तो अगर हम देखें तो ये आएगा हाफ एम वी का square into one plus K square by R square is equal to M G H. तो यहां पर आप सॉल्व करके आप निकाल सकते थे हाइट की value is equal to V square by two G into R square plus K square by R square, ये आती है ना। अब हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में हमसे पूछा है H sphere by H cylinder, ठीक है। तो आइए, अगर मेरे को H sphere by H cylinder दोनों के हाइट का बेसिकली रेशियो चाहिए, तो देखना v same था, g same था, r same है, तो ये आ जाएगा r square plus sphere का रेडियस, सॉलिड स्फीयर का radius of gyration is two by five R, root में होता है, तो ये आर स्क्वायर ऐसे हो जाएगा, divided by R square cylinder का होता है, रेडियस ऑफ गायरेशन निकालना आता है ना, हाफ एम आर स्क्वायर, इसको आप इक्वेट करते हैं एम के स्क्वायर से, एम एम गया, के स्क्वायर की वैल्यू आपकी कितनी आ रही है, that is R square by two, ठीक है। तो अब आर स्क्वायर आपका कट जाएगा तो seven by five divided by three by two, तो ये आपका हो जाएगा फोर्टीन डिवाइड बाय फिफ्टीन, आपका रेशियो आ जाएगा फोर्टीन बाय फिफ्टीन का रेशियो आपका मेंटेन होगा। That will be D option, that will be D option. चला जाए आगे, बड़ा स्लो हो गया है भाई। तो यही सिमिलर केस आपको यहां पर मिलेगा। तो ये आपका होमवर्क है, इस कंसेप्ट को जरा आप रिकॉल करिए और लगाइए। अगला क्वेश्चन है, body rolls down an incline plane without slipping. ये भी उसी प्रकार का लेकिन उल्टी डायरेक्शन में है, एक इंक्लाइन प्लेन से आता है विदाउट स्लिपिंग। मान लीजिए इस टाइप से एक प्लेटफॉर्म ले लेते हैं, ठीक है। The kinetic energy of the rotation is half of the kinetic energy, half of अच्छा इन्होंने क्या बोला है, कोई एक बॉडी है, ठीक है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम एम के स्क्वायर मान लेते हैं कि अब सबका चेक थोड़ा ना करोगे कि इसका 50% है, कभी भी इस प्रकार से आए तो आप एक जनरल केस लेते हैं एम के स्क्वायर का, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला है, जब बॉडी रोल डाउन कर रही है on an inclined plane without slipping, the kinetic energy of rotational जो है that is half of kinetic energy of translational. ये है। अब कई बच्चों ने इसके शायद रेशियोज मंजिल लेजेंड सीरीज में देखा होगा, इसके रेशियोज बताए जाते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं भी याद है तो ये आपका होगा हाफ आई ओमेगा का square is equal to half of half M V square, यही कहा जा रहा है, ठीक है। अगर देखिए एम के स्क्वायर ओमेगा को V square by R square आप रख सकते हैं, तो वन बाय फोर एम या वन बाय टू ऐसी रखते हैं। यार ये बहुत ज्यादा स्लो हो गया भाई। One by two into one by two into M V का स्क्वायर ऐसे रख सकते हैं। इससे फायदा क्या होगा अगर आप देखें तो इससे आपको रेडियस ऑफ गायरेशन पता लग जाएगा। जरा देखना, के स्क्वायर बाय are square की जो वैल्यू आ रही है, ठीक है, दैट is one by two, ये आ रही है, है ना। के स्क्वायर we square चला गया, एम ये सारा कट गया, के स्क्वायर बाय are square ये है। के की बात करें तो आर बाय रूट टू है। अब इसमें देख लीजिए किसका रेडियस ऑफ गायरेशन आपका आर बाय रूट टू होता है, ठीक है। सॉलिड सिलेंडर का two, root two by five ये गया, रिंग का होता है आर ये गया, ठीक है। सॉलिड स्फेयर का रूट टू बाय थ्री गया, सॉलिड हॉलो सिलेंडर का हमारे पास यह तो सॉलिड सिलेंडर, अच्छा सॉलिड स्फेयर नहीं है, ठीक है। हॉलो सिलेंडर का रेडियस ऑफ गायरेशन आर होता है, इसका के की वैल्यू आर होती है, इसकी के की वैल्यू आर होती है, इसकी के की value root of two by three R होती है, और सॉलिड सिलेंडर का radius of gyration R by root two है। सॉलिड सिलेंडर है ना कि सॉलिड स्फीयर, तो ए ऑप्शन आपका आंसर रहेगा। चला जाए आगे। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों का होमवर्क है। देखो, uniform sphere of 500 gram roll without slipping on a plane surface with its centre moving at its speed, kinetic energy क्या होगी? V दे रखा है आपको, तो v is equal to R omega करके ओमेगा भी पता लग जाएगा, या टोटल काइनेटिक एनर्जी, हिंट दे रहा हूं, translational plus kinetic energy rotational आपकी रहेगी, और बॉडी का भी नाम दे रखा है यूनिफॉर्म स्फीयर। सर कौन सा लेंगे? जब तक आपको हॉलो ना बोला जाए तब तक आप सॉलिड लेके चलेंगे। तो this will also be your homework, please इसको ट्राई करना बेटा बहुत बार। अब आप देख सकते हैं इंक्लाइन वाले क्वेश्चन आपके बहुत बार रिपीट हो रहे हैं।
ये भी क्वेश्चन आपका उसी प्रकार से है, ratio of rotational kinetic energy of the ball to the total kinetic energy, आप रेशियो निकाल सकते हैं, ये भी आपके लिए होमवर्क है। इंक्लाइन वाले रोलिंग मोशन को अच्छे से एक बार रिवाइज करना है आपको। अगला question, two bodies a ring and a solid cylinder, एक आपकी रिंग है, ठीक है, और दूसरा आपका सॉलिड सिलेंडर है, ठीक है। ये आपकी दो बॉडीज हैं बेटा, of the same material are rolling down with a slipping and incline plane, ठीक है, विदाउट स्लिपिंग होगा, हाँ। The radius of the both bodies are same, radius हमारे पास सेम है, ठीक है, मास सेम मटेरियल है हमारे पास, डेंसिटी भी सेम हो गई हमारे पास, मास भी सेम आएगा, ठीक है, हमारे पास, या मास हमारे पास सेम नहीं होगा, वॉल्यूम अलग अलग है ना, चलिए मास से तो वैसे भी एक्सेलरेशन का कोई लेना देना, रेडियस हमारे पास सेम है। The ratio of velocity of the centre of mass at the bottom of the inclined plane of the cylinder is, ठीक है, inclined plane of the cylinder is इतना, then the value of x is, ठीक है। अब जरा यहां पर ध्यान से देखा जाए, ठीक है, इन्होंने कहा है कि आप एक इंक्लाइन प्लेन पे से इस बॉडी को रोल डाउन करा रहे हैं, ठीक है, इसमें सिलेंडर की अगर हमारे पास बात है, ठीक है, हमारे पास सिलेंडर की हमारे पास बात है, और जब ये रेशियो, अच्छा रेशियो ऑफ द वेलोसिटीज बताना है, सिर्फ सिलेंडर का नहीं है, द रेशियो ऑफ, क्वेश्चन एक बार ढंग से रीड कर लेते हैं, the ratio of velocity of centre of mass at the bottom of the incline plane, अब किसका ratio, ring by solid cylinder का रेशियो, शायद टाइपो का कुछ गलती है, ठीक है, रेशियो किस किस का लेना है, velocity of centre of mass की तो बात हमारे पास रहेगी, जरा ये देखना, जब ये नीचे आएगा, ठीक है, तो हमारे पास यहां पर इसके पास एक काइनेटिक एनर्जी होगी, ठीक है, और ये हाइट एच है, क्योंकि अब दो बॉडीज हैं तो हम लोग क्या करते हैं, जनरल आई की वैल्यू ले लेते हैं एम के स्क्वायर। अभी हम लोगों ने निकाला था कि जो आपकी एम जी एच होती है that is half of M V square into one plus K square by R square, इस प्रकार से आपका रहता है। एंड दिस वी, ठीक है, this v is your velocity of centre of mass. दोनों के लिए हाइट सेम है, सारी चीजें सेम है, बस रेडियस ऑफ गायरेशन अलग होगा, दोनों का रेडियस ऑफ गायरेशन अलग होगा तो velocity of centre of mass अलग अलग होगी। तो आप देख सकते हैं velocity of centre of mass का जो स्क्वायर है that is inversely proportional to हमारे पास R square plus K square ऐसे आ जाएगा, है ना, क्योंकि ये सारी चीजें सेम है और इस साइड जाओगे R square plus K square. Sir numerator में आर स्क्वायर भी आएगा, लेकिन दोनों का रेडियस सेम है तो हमें घबराने वाली बात नहीं है। अब रेशियो जिसका भी पूछा हो भाई, ठीक है, तो मैं velocity of centre of mass of cylinder, क्योंकि यहां पे लिखा हुआ है टू दी रिंग निकाल लेता हूं, ठीक है, velocity of centre of mass to the ring का रेशियो अगर इन्होंने पूछा होता, अब यहां पे कुछ मिसिंग है, आप क्वेश्चन एक बार चेक कर लेना, हम दोनों निकाल लेंगे, रेशियो उल्टा भी कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा रिंग के लिए आर स्क्वायर प्लस इसका रेडियस ऑफ गायरेशन आर है, और सॉलिड सिलेंडर था हमारे पास R square plus R square by two यहां हो जाएगा। तो this will be two R square and this will be three R square by two, तो ये रेशियो आएगा आपका फोर बाय थ्री, हमारे पास फोर बाय थ्री इस प्रकार से, है ना। हम्म, यही तो आ रहा है ना हमारे पास, रिंग का radius of gyration R, velocity of cylinder का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो R square by two, three R square by two, four by three. अब ये रेशियो किसके साथ है, या तो ये हो सकता है या फिर velocity of centre of mass of ring to the ratio of velocity of centre of mass to the cylinder. हमें अगर होता क्वेश्चन में ये रेशियो होता तो ये होता थ्री बाय फोर। इन्होंने कहा ये ratio is root x by two, तो अगर मान लेते हैं कि हमारे पास four by three is equal to root of x by two अगर है, एक्स की वैल्यू चाहिए थी, तो ये eight by three is equal to root x आएगा, तो ये सिक्सटी फोर बाय नाइन हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी। और अगर ऐसा क्यों आ रहा है हमारे पास the value of x us, यहीं से पता लग रहा है इसे कुछ गंद करा है, <laughs> ठीक है। और अगर हम लोग थ्री बाय फोर कर दे तो हमारे पास three by four is equal to root root of x by two, तो ये आपका टू हो गया, तो नाइन बाय फोर हमारे पास एक्स बेसिकली आएगा ये। तो मुझे क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ लग रही है, ठीक है, कि एक्चुअली मैं पूछना क्या चाह रहा है। Two bodies, a ring and a solid cylinder of same material, ठीक है, are rolling down without slipping an inclined plane. The radius of the bodies are same. The ratio of velocities of the, hmm, अब मास से तो कोई लेना देना है नहीं। देखो velocity of centre of mass हमारे पास ये वैसे भी कैंसिल आउट होएगा, तो मास से कोई लेना देना है नहीं, दोनों का हाइट हमारे पास सेम ही है, तो R square by K square, ओहो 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 ओहो, ये स्क्वायर है भाई, ठीक है, ये आपका स्क्वायर है, वेलोसिटी ऑफ सेंटर मास का स्क्वायर है, ठीक है, शायद यहां से हमारी गलती हो रही है क्योंकि बड़ा अजीब सा आंसर आ रहा है, ठीक है। तो हमारे लिए अगर हम लोग यहां पर ध्यान से देखें तो ये जो रेशियो आया है that is four by three. अब समझ आया क्वेश्चन क्या होगा। क्वेश्चन आपका होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ये लिख लेना, वेलोसिटी ऑफ, अभी हम लोगों ने क्या निकाला है, सिलेंडर बाय रिंग, तो velocity of centre of mass of ring by velocity of, question में ये होगा टू सिलेंडर का जो रेशियो आएगा that will be under root में, ठीक है, इसका उल्टा करना आप, ठीक है, तो रूट ऑफ थ्री बाय फोर, ठीक है, रूट ऑफ थ्री बाय फोर, तो that will be under root में three by root three by two. इसी को इन्होंने बोला है root of x by two, तो एक्स की वैल्यू आपकी आएगी थ्री। क्वेश्चन बना रहे हैं बताओ, <laughs> एनटीए का पेपर हम सेट कर रहे हैं, हिंट दे दिया। अब ऑप्शन के हिसाब से, क्योंकि एक्स की वैल्यू इंटीजर टाइप में है हमारे पास, तो ऑब्वियसली इंटीजर आंसर आना चाहिए। तो हम लोगों ने ये रेशियो निकाला, ये स्क्वायर होगा, तो इसका रूट लोगे तो रूट टू बाई थ्री हमारे पास, या टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो रेशियो उल्टा होगा उसके क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक है। चला जाए आगे, हमारे पास ये सेम चीज है आपके लिए क्वेश्चन में, ठीक है, इसी प्रकार से आपको देखना है, ठीक है। अगला, the centre of the wheel rolling on a, सारी चीजें एक ही जैसी है यार, प्लीज एक बार आप जरूर इसको ट्राई करिएगा, ये आपके लिए होमवर्क है। जिनको अपना रोटेशन सुधारना है उनके लिए ये वाली सारी चीजें सेम ही है। अगला question, a solid cylinder and a solid sphere having a mass m and radius r rolls down on the same inclined plane from the top without slipping. They start from rest. The ratio of the velocity of the solid cylinder to, ये कितनी बार करवाओगे बे, 2000, ये सेम ही है भाई, होमवर्क करो इसको। अब आप देख सकते हैं रोलिंग मोशन में आपको किस चीज पर फोकस करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी कुछ ऐसे ही लग रहा है मेरे को, ठीक है। The following bodies of the same mass m and radius are allowed to roll down without, uh, slipping simultaneously from the top of the incline. The body which reached the first at the bottom of the incline, कौन सबसे पहले पहुंचता है, ठीक है। हम्म, अब यार ये चीज तो आपको पता ही है, एक्सेलरेशन क्या होती थी, g sine theta upon one plus k square by r square. Incline वाले केस के सारे वेलोसिटी बॉटम में क्या होगा, एक्सेलरेशन क्या होगा, टाइम क्या होगा, सारी चीजें आप पहले से ही फॉर्मूले वाइज याद रखना, सबके रेडियस ऑफ गायरेशन याद रखना, ठीक है। अगर आप देखें तो ये एक्सेलरेशन की वैल्यू हो जाएगी r square g sine theta upon r square plus k square. Obvious सी बात है, जिसका के ज्यादा होगा उसकी एक्सेलरेशन कम होगी, उसको टाइम सबसे ज्यादा लगेगा, है ना, क्योंकि जो एक्सेलरेट कम करेगा, जिसकी एक्सेलरेशन कम है वो धीरे धीरे वेलोसिटी बढ़ेगी, धीरे धीरे बढ़ेगी, तो उसको समय ज्यादा लगेगा। और जिसका के की वैल्यू कम है उसका ए ज्यादा होगा तो टाइम कम लगेगा। तो अब इनमें से सबसे पहले आप देख लीजिए के किसका कम है, रिंग का होता है आर, डिस्क का होता है r by root two, solid cylinder का डिस्क और सॉलिड सिलेंडर का आर बाय रूट टू ही होता है, ये दोनों तो हट गए। सॉलिड स्फीयर का हमारे पास अंडर रूट में टू बाय फाइव आर, तो सबसे कम आपको इसी का ही मिलेगा, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर सबसे कम टाइम में हमारे पास नीचे बेसिकली पहुंचता है। चला जाए आगे, तो I think ये आपका फिर से टाइम वाला हमारे पास क्वेश्चन है, ठीक है। Incline plane of the length L when it's, uh, when it slips down the plane. अब क्या स्लिप, अरे भाई अंग्रेजी <laughs> सारी बेटा। <laughs> Incline plane of length L when it slips, क्या स्लिप कर रहा है, down the plane it takes time T one, when it rolls down the plane it takes time T two, ठीक है, T two by T one. अच्छा कोई सी भी जनरल बॉडी की बात हो रही है, ठीक है, हमारे पास वैसे मेंशन करना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि जब वो रोल करेगी तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया मैटर करेगा। भाई क्वेश्चन एक बार देख लेना, 2021 का ये वाला क्वेश्चन एक बार आप ढूंढ लेना, इसमें कौन सी बॉडी है। भाई देखो कंसेप्ट मैं आपको बता देता हूं, हिंट कर देता हूं। अगर कोई भी बॉडी है, भले ही वो गोल मटोल सी क्यों ना हो हमारी जैसे, अगर फ्रिक्शन है ही नहीं तो ये हमारे पास सिर्फ ऐसे जाएगा, ठीक है, रोल नहीं करेगा, ये प्योर ट्रांसलेशनल मोशन होगा। तो इसकी एक्सेलरेशन कितनी होती है, जी साइन थीटा। आप यहां पे क्या लगा सकते हैं, S equal to U T plus half G T square आप लगा सकते हैं। तो ये लेंथ हो गया, रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, half of G sine theta into T one का स्क्वायर, जब ये प्रॉपरली स्लिप होते हुए आ रहा है। अगर ये आपका रफ होता, ठीक है, तो आपका एक्सेलरेशन वही अब बॉडी पर डिपेंड करेगा, g sine theta upon one plus K square by R square आपका होगा। तो S equal to U T plus half A T square आप लगाइए, यू की वैल्यू जीरो, ये एल है, half g sine theta upon R square plus K square by R square into T two का स्क्वायर आपका ये रहेगा। बॉडी देख लेना कौन सी की बात हो रही है, फिर ये रेशियो ले लेना और एक्स की वैल्यू आप यहां पर बता देना। तो I think इसी प्रकार से आपका ये वाला क्वेश्चन भी है, ठीक है। A ring of radius R and mass M rotating, एक आपके पास रिंग है, ठीक है, एक आपके पास रिंग है of radius R and mass M, rotating with angular velocity omega naught, ये आपकी घूम रही है ओमेगा नॉट से, ठीक है, is placed over a rough horizontal surface, आपने एक रफ सरफेस पे रख दिया है, ठीक है। The initial velocity of the centre of mass is zero, ये पहले रेस्ट पर था। What will be the velocity of the centre of the hoop when it ceases to slip, मतलब ये जैसे मतलब आपने पता क्या करा, कोई चीज को, कोई चीज को गो, जैसे आपके हाथ में फुटबॉल होती है, आप उसको गोल घुमा के जब जमीन पे छोड़ते हैं तो खर्र करके आगे भागती है, है ना। तो ये पहले तो यहां पर स्लिपिंग होएगा, फ्रिक्शन रहेगा, और फिर इसके बाद थोड़ी देर के बाद ये इस प्रकार से रोलिंग मोशन में आ जाएगा। Velocity of centre of mass ये ओमेगा से आपका घूम रहा होगा, and this will be equal to R omega, ठीक है। और इस समय आपका जरा देखो, पहले तो आपका यहां पर क्या है, इस टाइप से फ्रिक्शन इस केस में आगे लगेगा, क्योंकि आपने बॉडी को घुमा रखा है, आगे क्यों भागेगी, फ्रिक्शन इसके लिए एक ट्रांसलेटरी एक्सेलरेशन देगा जिससे इसका सेंटर ऑफ मास की स्पीड बढ़े। अब इन्होंने क्या पूछा है हमारे पास, what will be the velocity of the centre of the hoop when it ceases to slip. अब जरा यहां पर ध्यान से देखो, आपको पता लग रहा है कि फ्रिक्शन यहां पर टॉर्क जनरेट करेगा, ओमेगा को कम करेगा और फ्रिक्शन यहां पर इसको एसेलरेट करेगा, ठीक है। तो आप इंपल्स मोमेंटम थ्योरम से भी जा सकते हैं, एंगुलर इंपल्स मोमेंटम थ्योरम, लेकिन उससे बेटर है कि आप एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन से चल जाएं, क्योंकि जरा यहां पर ध्यान से देखना, अगर मैं कोई भी पॉइंट ले लूं, पॉइंट पी, तो फ्रिक्शन का torque about point P, torque of friction is zero, क्योंकि ये इसी पर लग रहा है ना हमारे पास। तो हम अगर हम लोग यहां पर ध्यान से देखें, mg का टॉर्क और नॉर्मल दोनों कैंसिल आउट करेंगे और हमारे पास, क्योंकि लाइन ऑफ एक्शन दोनों का यही होगा ना, ये perpendicular distance mg equal to N trans ऊपर नीचे जा नहीं रहा, ये आपका रहेगा, और इन दोनों के लिए जो भी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हमेशा सेम रहेगा, तो इनका टॉर्क हमेशा कैंसिल आउट कर जाएगा और फ्रिक्शन का भी आपका टॉर्क नहीं होगा, है ना, फ्रिक्शन का भी आपका टॉर्क नहीं होगा। तो आप एंगुलर मोमेंटम कंजर्व कर सकते हैं, angular momentum initial must be equal to angular momentum final आप कर सकते हैं। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम क्या है, एम रिंग थी M R square omega naught, और कुछ देरी के बाद ये चल भी रही है और घूम भी रही है, तो चलने की वजह से देखो लाइन ऑफ मोमेंटम आपका ये होगा। जब बॉडी चल भी रही हो घूम भी रही हो तो दोनों हमारे पास एक रहेगा एम वी आर, ठीक है, रेडियस are ले लेते हैं, स्मॉल are, ठीक है, हमारे पास, और ये घूम भी रही है तो that will be plus M R square into omega, और जब ये प्योर रोलिंग होगा तो v equal to R omega है। क्वेश्चन में हमें क्या पूछा है, वेलोसिटी है ना, तो ओमेगा को v by are रख लिया जाए, ठीक है, स्मॉल are यार, ठीक है, कहीं बड़ा लिख रहा हूं कहीं छोटा, अरे v equal to R omega, omega equal to V by R आपका आ जाएगा, तो ये हो जाएगा m उड़ा दिया, r square omega naught is equal to v into r plus r square into v square by r square. ये क्या गंदगी हो रही है, हाँ v by are, तो ये आ जाएगा r square omega naught is equal to हमारे पास टू we are, are और आर गया, r omega naught by two, that is your v. ये इतने v से चल रहा होगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, r omega naught by two, that will be your answer. चला जाए आगे। A spherical shell of 1 kg of radius r is rolling without angular, ये आपका होमवर्क है, बिल्कुल उसी प्रकार से the magnitude of angular momentum of the shell about origin, इस पॉइंट के अबाउट, तो एक ट्रांसलेटरी एम वी आर भी होगा plus I centre of mass omega भी इसके पास होगा। बस वैल्यू डाल के इक्वेट करना, ए की वैल्यू रिपोर्ट कर लेना। अच्छा, इसको मैं ऑरेंज करना भूल गया, लेकिन ये आपका होमवर्क है, ठीक है। अगला, thank you thank you thank you भाई, बहुत बड़ा चैप्टर था, ठीक है, काफी लंबा हो गया, दो पार्ट मैं अलग से करे हैं, ठीक है, <laughs> और ये वाला अगले दिन आके करा है, देखो ना थोड़ा साफ सुथरा सा लग रहा है, वहां तो ऐसा लग रहा था किसी ने पीट दिया क्लास में, ठीक है। तो यहां पर आपका रोटेशन होता है, मैंने बहुत सारे आपको देखो रोलिंग मोशन में आपके सबसे पहली चीज इंक्लाइन वाला आपका क्लियर होना चाहिए, कौन पहले पहुंचेगा, किसकी वेलोसिटी क्या है, किसकी काइनेटिक एनर्जी, वो वाला पार्ट अगर आपका क्लियर है। फिर आपका angular momentum conservation rolling motion में आपका अगर क्लियर है। फिर उसके बाद जो पहला वाला क्वेश्चन था कि आप ट्रांसलेटरी और रोटेटरी की इक्वेशन अगर अच्छे से लिख पा रहे हैं वो क्लियर है, तो आपका रोलिंग मोशन आपका बेसिकली क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया में हमारे पास इंटीग्रेशन वाले हैं, एडिटिव हैं, नेगेटिव हैं, सारे क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं। जो अब आप क्वेश्चन को देख के कह सकते हैं कितने रिपीट हो रहे हैं सर, एक ही क्वेश्चन कितनी बार रिपीट हो रहा है। इसी प्रकार से आपको एनालिसिस करनी है, ठीक है। तो अपन लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।